कार से एंट्री होगी carbon की, एक बहुत स्पेशल एलिमेंट जो दूसरों के साथ बॉन्ड तो बनाता ही है बल्कि खुद के साथ भी बॉन्ड बना लेता है और इसी तरीके से बना देता है बहुत सारे ढेर सारे compounds and that's why it is all about carbon and its compounds. Hello everyone, मुझे उम्मीद है कि आप सभी अच्छे हैं और आज मैं लेकर आई हूँ class tenth science carbon and its compounds का पहला वीडियो। इस पूरे लेसन को हम खत्म करेंगे सिर्फ दो वीडियोस में और इन दो वीडियोस को देखने के बाद आपके कॉन्सेप्ट्स हमेशा की तरह होंगे क्रिस्टल क्लियर। तो मैं हूं Roshni from LearnoHub, the free learning platform जहां पर आप पढ़ सकते हो फिजिक्स, Chemistry, मैथ्स, बायोलॉजी सब कुछ absolutely for free only at LearnoHub dot com. So तैयार हैं सभी लोग? Let's get started. तो बच्चों आज के इस मूवी का हीरो है carbon. तो सबसे पहले जान लेते हैं carbon के बारे में, जो कि कुछ ऐसी बातें हैं जो आपको ऑलरेडी पता है। जैसे अगर हम हमारे Chemistry के पीरियोडिक टेबल को देखें तो carbon वहां पर एक बहुत ही प्यारा सा क्यूट सा एलिमेंट है जिसका एटॉमिक नंबर है सिक्स। यस, अब एटॉमिक नंबर इसका सिक्स है तो इसका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन हो जाता है टू फोर, यानी कि के शेल में दो इलेक्ट्रॉन्स और एल शेल में चार इलेक्ट्रॉन्स। या फिर अगर हम इसके इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन को ऑर्बिटल के फॉर्मेट में लिखें तो इसका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन होता है one S two, two S two, two P two. ठीक है, यानी कि वन एस ऑर्बिटल में दो इलेक्ट्रॉन, टू एस ऑर्बिटल में दो इलेक्ट्रॉन, टू पी ऑर्बिटल में दो इलेक्ट्रॉन। अब ये इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन हम लिखते कैसे हैं, I think ये तो बातें आपको पता ही होंगी, राइट। और वैसे भी आज का एजेंडा इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन लिखना नहीं है, आज का एजेंडा है carbon और carbon से बने compounds के बारे में जानने का। बट यहाँ पर बच्चों एक बहुत इंपॉर्टेंट बात शुरुआत में ही नोट कर लो कि carbon के इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन से हमें एक बहुत इंपॉर्टेंट बात पता चलती है और वो ये है कि carbon के वैलेंस शेल में यानी कि आउटर मोस्ट शेल में कितने इलेक्ट्रॉन्स हैं? चार इलेक्ट्रॉन्स हैं एग्जैक्टली, दोनों ही कॉन्फ़िगरेशन के अकॉर्डिंग। पहला कॉन्फ़िगरेशन साफ-साफ बता रहा है कि आउटर मोस्ट शेल कौन सा है, एल शेल है जिसमें चार इलेक्ट्रॉन है। दूसरा कॉन्फ़िगरेशन भी साफ-साफ वही बात बता रहा है, आउटर मोस्ट शेल कौन सा है, कॉरेस्पॉन्डिंग टू two, two S two P, ये आउटर मोस्ट शेल है, तो टेकन टुगेदर इनमें चार इलेक्ट्रॉन्स है। तो बेसिकली carbon में कितने वैलेंस इलेक्ट्रॉन्स या फिर आउटर मोस्ट इलेक्ट्रॉन्स कितने होते हैं, चार। ये बहुत इंपॉर्टेंट बात है क्योंकि इसी के हेल्प से हम आगे के सारे कॉन्सेप्ट समझेंगे। इसके अलावा हमें यह भी पता है कि carbon एक नॉन मेटल है, ये मेटल वाले प्रॉपर्टीज बिल्कुल शो नहीं करता है, ठीक है। ओके, तो I think introduction के लिए carbon के बारे में इतना जानना काफी है। अब बच्चों एक ऑब्वियस सा ख्याल दिमाग में आता है कि भाई पीरियोडिक टेबल में सौ से ऊपर एलिमेंट्स हैं, तो फिर एक अकेले carbon के लिए हमने एक अलग से यूनिट दे रखा है, हम पूरा carbon के बारे में ही पढ़ रहे हैं कहानी, ऐसा क्यों?
क्योंकि बच्चों carbon जो है ये अपने एलिमेंटल फॉर्म में, यानी कि अपने carbon वाले फॉर्म में भी हमारे लिए बहुत यूजफुल होता है और कंबाइंड फॉर्म में भी, यानी कि जैसे जब ये दूसरों के साथ कंबाइन करके कार्बोनेट्स, हाइड्रोजन कार्बोनेट्स एक्सेट्रा बनाता है तो उस फॉर्म में भी ये हमारे लिए बहुत ज़्यादा यूजफुल होता है। ठीक है, अब अगर बात करें carbon की तो हम देखते हैं कि अर्थ क्रस्ट में carbon पाया जाता है। परसेंटेज के टर्म्स में अगर हम बात करें तो carbon पाए जाने का जो परसेंटेज है दैट इज 0.02%। अब आप सोचोगे कि इतना सा carbon है, 0.02% तो बहुत कम है, उसके बाद भी हम carbon के बारे में पढ़ रहे हैं। इतना ही नहीं, अगर एटमॉस्फेयर की बात करें तो एटमॉस्फेयर में Carbondioxide पाया जाता है 0.03%। अब Carbondioxide में भी तो carbon है ना। अब तो ये और ज़्यादा अजीब बात है कि यार carbon जो है ये तो बहुत नेचर में तो ये बहुत कम परसेंटेज में पाया जाता है, लेकिन फिर भी carbon का जो सिग्निफिकेंस है दैट इज इमेंस, क्योंकि carbon से बहुत सारे और कंपाउंड्स बनते हैं और ये सारे कंपाउंड्स हमारे डे टू डे लाइफ में बहुत ज़्यादा यूजफुल होते हैं। In fact carbon as it is अपने फॉर्म में भी बहुत ज़्यादा यूजफुल होता है। तो carbon के बारे में बच्चों वही तो है सबसे स्पेशल बात। तो चलो अभी आगे आगे देखते हैं carbon की कहानी। चाहे कोल हो या Diamond, चाहे पेंसिल के लीड हो या फिर वुड, चाहे हो सोप या डिटर्जेंट या फिर फैब्रिक, सब जगह है carbon. तो बच्चों हमें ये तो समझ में आ गया कि carbon इतने सारे कंपाउंड्स बनाता है इसलिए ये carbon स्पेशल है। बट सोचने वाली बात यह है कि carbon इतने सारे कंपाउंड्स क्यों बनाता है, क्या स्पेशल बात है carbon में, है ना। तो चलो इस पॉइंट को देखते हैं। तो सबसे पहली बात carbon के बारे में, carbon forms covalent bond. Covalent bond क्या होता है? एक ऐसा बॉन्ड जो शेयरिंग ऑफ इलेक्ट्रॉन्स से बनता है। हमने ऑलरेडी पढ़ रखा है इससे पहले कि कई तरह के बॉन्ड्स होते हैं, जैसे Covalent Bond होता है जिसमें इलेक्ट्रॉन की शेयरिंग होती है, एक आयोनिक बॉन्ड होता है जिसे इलेक्ट्रोवैलेंट बॉन्ड भी कहते हैं, जहां पर इलेक्ट्रॉन का ट्रांसफर होता है। मतलब एक अमीर आदमी रहता है, एक गरीब आदमी रहता है। अमीर आदमी पैसे देता है, गरीब आदमी पैसे लेता है। तो बेसिकली क्या हो रहा है, ट्रांसफर ऑफ मनी, मनी होता नहीं है एलिमेंट्स के केस में, इलेक्ट्रॉन का ट्रांसफर होता है, तब बनता है आयोनिक बॉन्ड। दूसरी तरफ Covalent Bond में शेयरिंग होती है। इट इज लाइक मेरे पास दाल है, तुम्हारे पास रोटी है, तुम अपनी रोटी मेरे साथ शेयर करो, मैं अपना दाल तुम्हारे साथ शेयर करती हूँ और दोनों दाल रोटी खाते हैं, है ना। तो इस तरह की शेयरिंग होती है Covalent Bond में। अब carbon Covalent Bond क्यों बनाता है, इसका जवाब देगा carbon का इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन। हम क्या देखते हैं कि carbon के आउटरमोस्ट शेल में चार इलेक्ट्रॉन्स हैं, ठीक है। हम सभी को पता है कि सारे एलिमेंट्स क्या होना चाहते हैं, स्टेबल होना चाहते हैं। ऑब्वियसली एलिमेंट्स की छोड़ो यार, हर इंसान क्या होना चाहता है, स्टेबिलिटी अटेन करना चाहता है, है ना। चाहे वो फाइनेंशियल स्टेबिलिटी हो, चाहे वो सोशल स्टेबिलिटी हो। अब लड़खड़ाना कौन ही चाहता है, कोई नहीं, राइट। तो सिमिलरली carbon भी स्टेबल होना चाहता है, सभी एलिमेंट स्टेबल होना चाहते हैं। स्टेबल वो कब होते हैं, जब वो अपना ऑक्टेट कंप्लीट करते हैं। ये बातें हम ऑलरेडी पहले पढ़ चुके हैं, मैं फिर भी बता रही हूं ताकि कोई डाउट ना रह जाए मन में।
मतलब किसी भी एलिमेंट का इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन जब आप लिखते हो, अगर उसका आउटर मोस्ट शेल जो है वो फुल्ली फिल्ड है, मतलब जितना उसमें इलेक्ट्रॉन एकोमोडेट हो सकता था उतने इलेक्ट्रॉन्स ऑलरेडी हैं, तो उस केस में क्या होगा, वो सेटिस्फाइड ही रहेगा, वो स्टेबल ही रहेगा, राइट, खुश ही रहेगा वो, तो वो स्टेबल स्टेट है। तो यानी कि सभी लोग अपना ऑक्टेट पूरा करना चाहते हैं। ऑब्वियसली हीलियम एक एक्सेप्शन है उसके लिए, बट इन जनरल बाकी सभी एलिमेंट्स क्या चाहते हैं कि उनका आउटर मोस्ट शेल में कितने इलेक्ट्रॉन्स आ जाएं, एट इलेक्ट्रॉन्स आ जाएं, या जो भी उसकी मैक्सिमम कैपेसिटी है उस शेल की। ओके, अब कई केसेस में क्या होता है कि उसे आठ चाहिए और उस एलिमेंट के पास छः हैं, तो वो क्या सोचता है, छः अभी हैं, छः का या तो मैं आठ बना लूँ या फिर छः का मैं ज़ीरो बना लूँ, क्योंकि अगर मैं ज़ीरो बना लूँगी, बना लूँ तो उसके पहले वाला जो शेल है वो कम से कम फुल्ली फिल्ड हो जाएगा, राइट। तो अब वो क्या करेगा उस केस में, अगर किसी के पास छः इलेक्ट्रॉन है, वो सोचता है कि यार छः इलेक्ट्रॉन किसी को देना ज़्यादा डिफिकल्ट है, दो इलेक्ट्रॉन लेना आसान है, तो वो दो इलेक्ट्रॉन ले लेगा, राइट। अब किसी के पास आउटर मोस्ट शेल में लेट से तीन इलेक्ट्रॉन है, अब वो सोचेगा कि यार तीन से अगर आठ बनाना है तो मुझे पांच इलेक्ट्रॉन्स लेने पड़ेंगे, बहुत मेहनत है, बट तीन इलेक्ट्रॉन देना थोड़ा आसान है, है ना। तो based on that elements decide करते हैं कि वो इलेक्ट्रॉन देंगे या लेंगे। लेकिन carbon के केस में इसके पास चार इलेक्ट्रॉन है आउटर मोस्ट शेल में, अगर ये देने की सोचेगा तो इसे चारों इलेक्ट्रॉन देने पड़ेंगे, अगर ये लेने की सोचेगा तो इसे चार इलेक्ट्रॉन और लेने पड़ेंगे ताकि इसका ऑक्टेट कंप्लीट हो। मतलब carbon के लिए देना लेना बराबर है। बात समझ में आ रही है? देना लेना बराबर है। तो carbon सोचता है कि यार कंफ्यूजन में क्यों रहना, कभी दूं कभी लूं, इससे अच्छा है मैं अपने ये चार इलेक्ट्रॉन्स शेयर कर लेता हूं बगल वाले के साथ। चार मेरे पास है, अगर मुझे आसपास ऐसे लोग और मिल जाए जो मेरे साथ कुछ इलेक्ट्रॉन शेयर कर दे तो मैं शेयरिंग से अपनी ऑक्टेट कंप्लीट कर सकता हूँ, राइट। तो इसी स्ट्रैटेजी के साथ carbon क्या करता है, अपने इलेक्ट्रॉन्स को शेयर करता है और Covalent Bond बनाता है। तो ये था पहला पॉइंट। अब चलते हैं हम दूसरे पॉइंट की तरफ, जिसमें carbon की एक प्रॉपर्टी और होती है कि ये सेल्फ कंबाइन करता है, मतलब carbon खुद carbon के साथ ही बॉन्ड बनाता है और लंबे लंबे चेन्स बना लेता है carbon के। इनफैक्ट वही तो कारण है कि हमें इतने सारे Carbon Compounds देखने को मिलते हैं, ये आपको दूसरे एलिमेंट के केस में नहीं मिलेगा। Carbon की खास बात क्या है कि इसके पास चार इलेक्ट्रॉन्स हैं, इसको चार और चाहिए, तो मतलब अगर मैं दो carbon को बगल बगल में रख दूं तो ये इनका तो आपस में ही काम बन जाएगा। भाई मेरे पास चार हैं, तेरे पास भी चार हैं, कोई नहीं, हम आपस में शेयरिंग कर लेते हैं। तो हो गए ना दोनों carbon के पास आठ, हुए कि नहीं हुए? बिल्कुल हो गए। तो इसका मतलब इनके पास चार वैलेंस इलेक्ट्रॉन होने की वजह से ये सेल्फ कंबाइन कर पाते हैं।
जैसे मान लो आप कोई और एलिमेंट अगर लेते हो, किसी के पास लेट से बाहर मतलब आउटर मोस्ट शेल में छह इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, करेक्ट, तो उस केस में वो दूसरों के साथ कंबाइन करता है, बट आपस में सेल्फ कंबाइन वाली जो प्रॉपर्टी है ना, ये आपको बहुत कम एलिमेंट्स में, ऐसा नहीं है कि किसी और में देखने को नहीं मिलेगा, बट काफ़ी कम एलिमेंट्स में देखने को मिलता है, ठीक है। And carbon is one of them, जहां पे ये बड़े मजे से सिर्फ कंबाइन ही नहीं करते, मजे से कंबाइन करते हैं और लंबी लंबी चेन्स बना लेते हैं, दो carbon की, दस carbon की, पंद्रह carbon की ये चेन बना डालते हैं। तीसरा पॉइंट carbon के बारे में जो इसे स्पेशल बनाता है वो ये है कि carbon सिर्फ carbon की तरह ही एग्जिस्ट नहीं करता है, बल्कि ये कुछ डिफरेंट फॉर्म्स में भी एग्जिस्ट करते हैं, जिसे हम कहते हैं एलोट्रोपिक फॉर्म्स ऑफ carbon. क्या होता है Allotropy, इसके बारे में हम थोड़ी ही देर में डिस्कस करेंगे, बट फिलहाल के लिए आप जान लो कि carbon जो है ना, carbon क्या है, C, ठीक है, जिसका एटॉमिक नंबर छः है, करेक्ट। लेकिन यही carbon बहुत बार एग्जैक्टली carbon की तरह एग्जिस्ट ना करके Diamond की तरह एग्जिस्ट करता है, Graphite की तरह एग्जिस्ट करता है। अब आप सोचोगे Diamond मतलब मैम आप उसी Diamond की बात कर रहे हो जिसके रिंग्स बने होते हैं, जिसकी ज्वेलरी बनी होती है, एग्जैक्टली मैं उसी Diamond की बात कर रही हूँ, और वो Diamond कुछ और नहीं बल्कि carbon है। मतलब ऐसा कुछ नहीं है कि वो कुछ carbon किसी और एलिमेंट के साथ मिलके Diamond बना रहा है, ऐसा नहीं है। Diamond is carbon, diamond carbon का एक फॉर्म है। उसी तरीके से Graphite, जिसे आप पेंसिल की लीड्स में देखते हो, पेंसिल लीड्स जो होते हैं जिसे आप लिखते हो, जिससे वो ब्लैक कलर के निशान पड़ते हैं आपके पेपर में, वो किस चीज से बनी होती है, that is graphite. And again graphite is nothing else but carbon. तो carbon की एक और खास बात ये हो गई कि carbon you know कई और तरह के फॉर्म्स में भी एग्जिस्ट करता है। तो चलो बच्चों देखते हैं किस तरीके से Covalent Bond बनता है। तो अगर हम सबसे पहले बात करें सिंगल Covalent Bond की, ठीक है, हमने एग्जाम्पल लिया है हाइड्रोजन का, H2। Hydrogen के दो एटम्स मिलके एक हाइड्रोजन का मॉलिक्यूल बनाते हैं। तो देखो सिचुएशन कैसी होती है, ये हाइड्रोजन का एक एटम, ये हाइड्रोजन का दूसरा एटम, इनके आपस में दोस्ती कैसे बनती है ये समझने वाली बात है। अगर मैं हाइड्रोजन के इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन की बात करूं तो ये कुछ ऐसा होता है, वन एस वन, या फिर अगर आप के एल एम के टर्म्स में बात करो तो भी इसका कॉन्फ़िगरेशन वन होता है, क्योंकि इसमें एक ही इलेक्ट्रॉन होता है, ठीक है। तो यानी कि इस हाइड्रोजन के आउटर मोस्ट शेल में कितने इलेक्ट्रॉन है, एक ही इलेक्ट्रॉन है। तो इसके पास एक इलेक्ट्रॉन है, इसके पास भी एक इलेक्ट्रॉन है, ठीक है। मैंने डॉट से डिनोट किया ताकि समझने में आसानी हो। अब क्या हुआ, इस हाइड्रोजन को स्टेबल होना है, इसको भी स्टेबल होना है। दोनों ने क्या डिसाइड किया, मेरे पास दाल है, तेरे पास रोटी है, चल शेयर कर लेते हैं और दाल रोटी खा लेंगे। वही वाली बात है, इसने बोला मेरे पास एक है, तेरे पास एक है, तुम अपना वाला मेरे साथ शेयर कर लो तो मेरे पास दो हो जाएंगे और मैं स्टेबल हो जाऊंगा, क्योंकि आउटर मोस्ट शेल में अगर टू इलेक्ट्रॉन्स हैं तो भी वो फुल्ली स्टेबल माना जाएगा, राइट, ज़्यादा स्टेबिलिटी होगी। सिमिलरली इस वाले हाइड्रोजन ने बोला कि भाई तुम भी अपना वाला इलेक्ट्रॉन मेरे साथ शेयर कर लो तो मेरे, मैं भी स्टेबल हो जाऊंगा। तो अब ये दोनों के आपस में इस शेयरिंग की वजह से इनके बीच में क्या बन गया, इनके बीच में बन गया सिंगल Covalent Bond, क्योंकि सिंगल पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन जो है वो शेयर हुए और ये बॉन्ड बना। ठीक, अब एग्जाम्पल लेंगे हम ऑक्सीजन का। अगर हम लोग ऑक्सीजन की बात करें जिसका एटॉमिक नंबर जिसका एटॉमिक नंबर होता है एट, तो इसका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन होता है one S two, two S two, two P four. अगर आप इस तरीके के ऑर्बिटल वाले कॉन्फ़िगरेशन से कंफर्टेबल नहीं हैं तो ऑक्सीजन का कॉन्फ़िगरेशन के एल के टर्म्स में क्या होता है, टू सिक्स। ठीक है, के शेल में दो इलेक्ट्रॉन, एल शेल में सिक्स इलेक्ट्रॉन्स। ठीक है, तो कुल मिला के हमें क्या पता चल रहा है, आउटर मोस्ट शेल में कितने इलेक्ट्रॉन्स हैं, छह इलेक्ट्रॉन्स हैं ऑक्सीजन के। ठीक है, अब यहाँ पे ओ टू बनाने के लिए दो ऑक्सीजन एटम की ज़रूरत है जो कि हमारे पास है। अब इस ऑक्सीजन के पास एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः आउटर मोस्ट इलेक्ट्रॉन है। उसी तरीके से इस ऑक्सीजन एटम के पास एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः आउटर मोस्ट इलेक्ट्रॉन है। ठीक है, अब इस ऑक्सीजन एटम को स्टेबल होने के लिए आउटर मोस्ट शेल में कितने इलेक्ट्रॉन्स चाहिए, एट, राइट। तो ये सोचेगा छह तो मेरे पास है, दो मैं सामने वाले के साथ शेयर कर लेता हूं। तो इसने बोला कि भाई हम शेयर कर लेते हैं, तो अपने छह और इसके ये दो इसने शेयर कर लिए। सिमिलरली इस ऑक्सीजन ने बोला ठीक है फिर तुम भी अपने ये दो मेरे साथ शेयर कर लो, तो इसने भी शेयर कर दिया। अब देखो दोनों ऑक्सीजन एटम्स के ऑक्टेट पूरे हो गए, दोनों खुश है, दोनों स्टेबल है। और देखो क्या हुआ, यहाँ पे क्या हुआ, ये दोनों इलेक्ट्रॉन से एक बॉन्ड, इनसे एक बॉन्ड, तो बेसिकली दोनों ऑक्सीजन के बीच में बन गया double Covalent Bond. Double, double Covalent Bond बोले तो जो Covalent Bond बना है वो दो इलेक्ट्रॉन पेयर के शेयरिंग से बना है। ठीक है, ओके। ठीक उसी तरीके से अगर एग्जाम्पल हम लेते हैं नाइट्रोजन का, तो बच्चों नाइट्रोजन के कॉन्फ़िगरेशन की अगर हम बात करें तो इसका एटॉमिक नंबर होता है सेवन, तो इसका कॉन्फ़िगरेशन हो जाता है one S two, two S two, two P five, या फिर अगर हम इसे के एल एम के टर्म्स में बात करें तो ये होता है टू फाइव, यानी कि इसके आउटर मोस्ट शेल में, यानी कि इसके आउटर मोस्ट शेल में होते हैं फाइव इलेक्ट्रॉन्स, पांच इलेक्ट्रॉन्स होते हैं। ठीक है, तो अब एन टू बनाने के लिए लेट से ये दो नाइट्रोजन के एटम्स हैं, तो इसमें एक, दो, तीन चार पाँच, इसमें भी एक दो तीन चार पाँच, ठीक है। इसमें क्या हुआ, इसके पास पाँच है। अब इस नाइट्रोजन के पास पाँच इलेक्ट्रॉन है, इसे ऑक्टेट पूरा करने के लिए तीन और चाहिए, तो ये सामने वाले के तीन इलेक्ट्रॉन के साथ शेयरिंग कर लेगा। सिमिलरली सामने वाला भी एग्जैक्टली वही काम करेगा। तो हो क्या रहा है, इसके तीन इलेक्ट्रॉन इसके तीन इलेक्ट्रॉन के साथ शेयर हो रहे हैं, यानी कि देखो बॉन्ड कैसा बन रहा है, दोनों नाइट्रोजन के बीच में बन रहा है ट्रिपल बॉन्ड, जिसे हम कहते हैं ट्रिपल Covalent Bond. ठीक है, तो I think ये तीन एग्जाम्पल्स के हेल्प से आपको Covalent Bond का फॉर्मेशन समझ में आया होगा। तो बच्चों Covalent Bond की इतनी सारी बातें कर ली हमने, तो चलो फटाफट से देखते हैं कुछ ऐसे प्रॉपर्टीज जो एक्सक्लूसिवली Covalent compounds में देखने को मिलती हैं। ठीक है, तो सबसे पहला प्रॉपर्टी कि Covalent compounds जनरली एग्जिस्ट करते हैं एज लिक्विड्स और गैसेस, इन्हें हम सॉलिड स्टेट में नहीं पाते हैं। दूसरी property, Covalent compounds generally insoluble होते हैं वाटर या फिर वाटर जैसे पोलर सॉल्वेंट्स में। पोलर सॉल्वेंट समझ में आ रहा है ना क्या होता है, जैसे वाटर की अगर बात करें तो हाइड्रोजन और ऑक्सीजन दोनों के बीच में इलेक्ट्रोनेगेटिविटी का फर्क होता है, जिसकी वजह से ऑक्सीजन में स्लाइटली नेगेटिव चार्ज, हाइड्रोजन में स्लाइटली पॉजिटिव चार्ज होता है, यानी कि पोलैरिटी होता है। तो इस तरह के सॉल्वेंट को हम पोलर सॉल्वेंट्स कहते हैं। तो अब ये जो Covalent compounds होते हैं ये जनरली पोलर सॉल्वेंट्स में इनसॉल्यूबल होते हैं। इस वजह से जो नॉन पोलर सॉल्वेंट्स हैं, जिन्हें हम ऑर्गेनिक सॉल्वेंट्स भी कहते हैं, जैसे कि बेंजीन, टोलुइन वगैरह, इनमें ये सॉल्यूबल होते हैं। ठीक, ओके। तीसरी property, they generally have low melting and boiling points. ऐसा क्यों? क्योंकि ऐसा देखा गया है कि जो कोवेलेंटली बॉन्डेड कंपाउंड्स होते हैं विद इन द मॉलिक्यूल, तो ये काफ़ी स्ट्रांगली बॉन्डेड होते हैं। इलेक्ट्रॉन शेयरिंग की वजह से या Covalent Bond की वजह से एक मॉलिक्यूल के अंदर का जो बॉन्ड होता है ना, वो तो काफ़ी स्ट्रांग होता है, लेकिन जो इंटर मॉलिक्यूलर फोर्सेस होते हैं, दो मॉलिक्यूल्स के बीच का जो फोर्स होता है वो काफ़ी वीक होता है। इस वजह से उन फोर्सेस को तोड़ना काफ़ी आसान होता है। बात को अच्छे से समझो, रटना नहीं है। देखो बॉइलिंग पॉइंट, मेल्टिंग पॉइंट क्या करती है? अगर मैं कह, कह, कहूँ कि बॉइलिंग पॉइंट का काम क्या होता है, किसी भी सब्सटेंस को लिक्विड से गैस स्टेट में लेके जाना, तभी तो हम कहते हैं कि इसको हीट करते रहे, हीट करते ये बॉयल हो गया, मतलब वो लिक्विड से गैस में चला गया। लिक्विड से गैस में वो कब जाएगा? जब उनके जो मॉलिक्यूल्स हैं वो एक दूसरे से दूर चले जाएँगे। गैसेस में क्या होता है, मॉलिक्यूल्स बहुत दूर दूर होते हैं, है ना। तो यानी कि बॉइलिंग पॉइंट वो टेम्परेचर है जब हम मॉलिक्यूल्स को दूर दूर भेज पा रहे हैं। ठीक, अगर इन दोनों मॉलिक्यूल्स के बीच का फोर्स बहुत मजबूत होगा तो इनको दूर दूर भेजना आसान नहीं होगा। उस केस में हमें हीट करते रहना पड़ेगा, करते रहना पड़ेगा, यानी कि उस केस में बॉइलिंग पॉइंट हाई हो जाएगा। करेक्ट। इस केस में अभी फिलहाल हम Covalent compounds की बात कर रहे हैं, तो Covalent compounds में जो Covalent bonds होते हैं, मॉलिक्यूल्स के अंदर Covalent Bond के होने की वजह से क्या होता है, वो काफ़ी स्ट्रांगली बॉन्डेड होते हैं। लेकिन जैसे दो तीन जो अलग अलग मॉलिक्यूल्स हैं उनके बीच का जो इंटरमॉलिक्यूलर फोर्स होता है वो काफ़ी कम होता है, इसीलिए वो बड़ी आसानी से बॉयल कर जाते हैं या बड़ी आसानी से मेल्ट कर जाते हैं और इस वजह से इनका melting point, boiling point low होता है। चौथा property, they do not conduct electric current. अब सोचने वाली बात है कि जो Covalent Compounds जो बनते हैं ये इलेक्ट्रॉन के शेयरिंग से बनते हैं, इस वजह से इस तरह के बॉन्डिंग में कहीं पर भी आयंस बनने की कोई गुंजाइश नहीं होती है। जैसे अगर हम इसे आयोनिक कंपाउंड से कंपेयर करें तो आयोनिक कंपाउंड में क्या होता था, कोई इलेक्ट्रॉन दे रहा है तो वो पॉजिटिवली चार्ज हो जा रहा है, जो इलेक्ट्रॉन ले रहा है वो नेगेटिवली चार्ज हो जा रहा है। तो you know उसके अंदर आयन फॉर्मेशन हो रहे हैं और जहाँ आयंस वहाँ पे चार्ज, राइट, और जहाँ पे चार्ज वहाँ पे क्या, करंट, राइट, क्योंकि हमें करंट कहीं से भी करंट कंडक्ट करने के लिए करंट करियर्स चाहिए, राइट। तो यहाँ पर जो Covalent Compounds होते हैं, चूँकि यहाँ पे इलेक्ट्रॉन की शेयरिंग होती है तो वहाँ पे इस तरह का कोई सिनेरियो नहीं आता, इसीलिए ये जनरली पुअर कंडक्टर होते हैं। हालाँकि अगर हम carbon की स्पेशली बात करें तो यहाँ पर हमें एक एक्सेप्शन देखने को मिलता है। वैसे तो most of the, uh, forms of carbon are poor conductors of electricity and heat, लेकिन इसका एक एक्सेप्शन है, उस एक्सेप्शन के बारे में हम आगे बात करेंगे। तो बच्चों अब हम डिस्कस करने वाले हैं about electron dot structure. Electron dot structure नाम पे फोकस करो, इलेक्ट्रॉन डॉट यानी कि हम इलेक्ट्रॉन्स को डिनोट करेंगे डॉट से, और इससे हमें एक स्ट्रक्चर मिलेगा जो स्ट्रक्चर हमें किसी भी कंपाउंड के अंदर Covalent Bonding को समझने में मदद करेगा। ठीक है, मतलब ये एक बार आप समझ गए ना तो it is like super easy for you to visualise and understand कि Covalent Bonding हो कैसे रही है। ठीक है, सिंपल से एग्जाम्पल से शुरुआत करेंगे, एग्जाम से नहीं। जैसे मान लो अगर हमारे पास हाइड्रोजन है, H2, hydrogen कैसे बनता है? एक हाइड्रोजन का मॉलिक्यूल दो हाइड्रोजन एटम से बनता है, दो H लिख दिया हमने। अब हाइड्रोजन में कितने वैलेंस इलेक्ट्रॉन होते हैं? हाइड्रोजन का एटॉमिक नंबर 1 होता है तो उसमें एक ही वैलेंस इलेक्ट्रॉन होते हैं, तो उस वैलेंस इलेक्ट्रॉन को हमने डॉट से डिनोट कर दिया। तो इस हाइड्रोजन के लिए एक डॉट, दूसरे वाले हाइड्रोजन के लिए एक डॉट। अब दोनों को स्टेबल होना है। ऑक्टेट हाइड्रोजन तो नहीं पूरा करता है, हाइड्रोजन क्या पूरा करता है? डुप्लेट। मतलब अगर आउटर मोस्ट इलेक्ट्रॉन में दो इलेक्ट्रॉन भी आ गए, आउटर मोस्ट शेल में अगर दो इलेक्ट्रॉन आ गए तो हाइड्रोजन अपने आप को स्टेबल कहेगा। कैसे करेगा? हाइड्रोजन ने, दोनों हाइड्रोजन ने आपस में सेटिंग कर ली कि भाई तू अपना इलेक्ट्रॉन मेरे साथ शेयर कर, मैं अपना तेरे साथ करूँगा। और इस तरीके से इस हाइड्रोजन ने ये दोनों इलेक्ट्रॉन अपना मान लिया, उस हाइड्रोजन ने इन दोनों इलेक्ट्रॉन्स को अपना मान लिया, तो दोनों हैप्पी क्योंकि दोनों स्टेबल, और इन दोनों इलेक्ट्रॉन के शेयरिंग से बन गया Covalent Bond, राइट। और इस बॉन्ड को हम क्या कहते हैं? सिंगल Covalent Bond, ठीक।
अब एग्जाम्पल लेते हैं ऑक्सीजन का। O2 दो ऑक्सीजन एटम से बनता है। ऑक्सीजन के इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन को अगर आप देखो तो ऑक्सीजन के वैलेंस शेल में होते हैं सिक्स इलेक्ट्रॉन्स। तो मैंने पहले वाले ऑक्सीजन के चारों तरफ छह इलेक्ट्रॉन्स बना दिए दो दो के पेयर में। दूसरे वाले ऑक्सीजन के लिए भी मैंने सेम किया। अब देखो इन्हें क्या चाहिए, ऑक्सीजन के पास छः हैं, इसे दो और चाहिए ऑक्टेट पूरा करने के लिए। तो इन्होंने बोला कि भाई ऐसा करते हैं, दो दो इलेक्ट्रॉन आपस में शेयर करते हैं, ठीक है। तो इन्होंने दो दो इलेक्ट्रॉन आपस में शेयर किया, तो ये वाले ऑक्सीजन के पास भी आठ इलेक्ट्रॉन हो गए, उस वाले ऑक्सीजन के पास भी आठ इलेक्ट्रॉन हो गए, तो दोनों हैप्पी। और यहाँ बन गया है क्या, डबल Covalent Bond, राइट। तो देखो Electron Dot Structure हम इस तरीके से बनाते हैं और ये स्ट्रक्चर को देख के ही पता चल जाता है कोवेलेंट बॉन्डिंग किस तरीके से हो रही है। ठीक इसी तरीके से अगर हम नाइट्रोजन की बात करें तो नाइट्रोजन में आउटर मोस्ट शेल में होते हैं पांच इलेक्ट्रॉन, दोनों के पास पांच है, ओके। अब आठ पूरा करने के लिए तीन इलेक्ट्रॉन की और ज़रूरत है, तो ये लोग कितने शेयर करेंगे, तीन, एग्जैक्टली। तो इसने इसके तीन अपने मान लिए, उसने इसके तीन अपने मान लिए, तो दोनों नाइट्रोजन के पास कितने हो गए, आठ आठ इलेक्ट्रॉन हो गए, और यहाँ बन गया ट्रिपल Covalent Bond. इनको हम ऐसे आमतौर पर single bond, double bond, triple bond ऐसे भी कहते हैं, ठीक है। तो Electron Dot Structure आपको बच्चों बहुत अच्छे से समझ में आना चाहिए। हालांकि अभी हम कुछ और प्रैक्टिस भी करेंगे जैसे जैसे हम आगे बढ़ेंगे। तो आ जाओ बच्चों, अब हम Electron Dot Structure की थोड़ी सी प्रैक्टिस करेंगे, ठीक है। प्रैक्टिस से भी पहले समझ लेंगे इनके स्टेप्स को थोड़ा और बारीकी से। तो यहाँ पर एक एग्जाम्पल को लेते हुए, जो एग्जाम्पल है Carbondioxide CO2 का एग्जाम्पल लेते हुए हम Electron Dot Structure बनाने के स्टेप्स को देख लेते हैं। तो हमारा पहला स्टेप हमेशा होगा to write the electronic configuration of all atoms present in the molecule। मतलब Carbondioxide में कौन-कौन से एटम प्रेजेंट है, एक तो carbon प्रेजेंट है और एक ऑक्सीजन प्रेजेंट है, हैं? ये दो ही एटम प्रेजेंट है। अब इनके इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन लिख लो। Carbon का electronic configuration one S two, two S two, two P two. उसी तरीके से ऑक्सीजन का electronic configuration one S two, two S two, two P four, ठीक है। सबसे पहले मैंने इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन लिख लिया, okay. Step number two, identify how many electrons are needed for by each atom to act to attain octet और डुप्लेट। मतलब एक्स्ट्रा स्टेबल होने के लिए फुल्ली फिल्ड चाहिए मुझे बाहर वाला ऑर्बिटल, यानी कि वो ऑक्टेट, यानी कि या तो आठ इलेक्ट्रॉन हो या फिर दो इलेक्ट्रॉन हो। दो इलेक्ट्रॉन इज लाइक एक्सेप्शन जो कि हाइड्रोजन हीलियम के लिए होता है, बाकियों के लिए ऑक्टेट पूरा होना चाहिए, ठीक है। तो ये आइडेंटिफाई करो। अब देखो carbon में कितने हैं आउटर मोस्ट वैलेंस इलेक्ट्रॉन्स, चार हैं। ऑक्सीजन के केस में वैलेंस इलेक्ट्रॉन्स देखो ना, two S two, two P four, ये टू वाले ऑर्बिटल में मतलब एल वाले शेल में टोटल कितने इलेक्ट्रॉन हैं? छः। तो वैलेंस इलेक्ट्रॉन्स यहाँ छः हैं। अब दोनों को ही ऑक्टेट पूरा करने के लिए कितने कितने इलेक्ट्रॉन्स चाहिए? ऑक्सीजन को चाहिए दो इलेक्ट्रॉन, carbon को चाहिए चार इलेक्ट्रॉन, ठीक है, ये पता कर लिया। अब step number three, share the electrons between atoms in such a way that the atoms attain octet. तो इसका मतलब अब हमको इलेक्ट्रॉन की शेयरिंग ऐसी करनी पड़ेगी कि carbon का भी ऑक्टेट पूरा हो और ऑक्सीजन का भी पूरा हो। अब यहाँ पे हमें दिख रहा है सी ओ टू, मतलब carbon एक है लेकिन ऑक्सीजन दो है, ठीक है, मतलब carbon का एक एटम है बट ऑक्सीजन के दो एटम्स हैं, ठीक है। ऑक्सीजन के एटम में एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः वैलेंस इलेक्ट्रॉन है। Electron Dot structure बना रहे हैं इसीलिए इलेक्ट्रॉन्स को हम डॉट से दिखाएंगे, ओके। ऑक्सीजन के, इस वाले ऑक्सीजन के केस में भी एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः वैलेंस इलेक्ट्रॉन्स हैं। Carbon के केस में चार है, उन चार इलेक्ट्रॉन्स को कैसे दिखाओगे? अब ध्यान से सोचो, इस ऑक्सीजन को सामने वाले carbon से दो इलेक्ट्रॉन शेयर करना है, इसका मतलब यहाँ पर दो इलेक्ट्रॉन लिखो, ऑक्सीजन कहेगा कि भाई carbon तुम ये दो इलेक्ट्रॉन मेरे साथ शेयर कर दो तो मेरा ऑक्टेट पूरा हो जाएगा। अब इधर वाला जो ऑक्सीजन है वो भी कुछ ऐसा ही सोचेगा कि भाई मेरे पास छः हैं, दो तुम मेरे साथ शेयर कर दो, ऐसा कर देने पे मेरा ऑक्टेट भी पूरा हो जाएगा, है कि नहीं। अब सोचते हैं carbon के बारे में। अब carbon को भी तो अपना ऑक्टेट पूरा करना है। अब carbon के पास खुद के चार वैलेंस इलेक्ट्रॉन्स हैं। अगर इधर वाला ऑक्सीजन अपना दो इलेक्ट्रॉन शेयर कर दे और इधर वाला ऑक्सीजन अपना दो इलेक्ट्रॉन शेयर कर दे तो देखा जाए तो carbon का भी ऑक्टेट पूरा हो रहा है। तो यानी कि देखो carbon का भी ऑक्टेट इस तरीके से पूरा हो रहा है, राइट। तो यानी कि यही हो गया हमारा electron dot structure of carbon dioxide. यानी कि carbondioxide का Electron Dot structure हम कुछ इस तरीके से लिखेंगे। So this is the electron dot structure of carbon dioxide. चलो बच्चों अगला एग्जाम्पल देखेंगे वाटर का, यानी कि एच टू ओ। इसको देखते ही क्या पता चल रहा है, यहाँ पे हाइड्रोजन के दो एटम्स हैं और ऑक्सीजन का एक एटम है। हमारा स्टेप नंबर वन क्या था कि जो भी एटम्स इन्वॉल्व हैं उनका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन लिखना है। तो हाइड्रोजन का हो जाएगा वन एस वन, ऑक्सीजन का हो जाएगा one s two, two s two, two p four. जैसा कि मैं हमेशा बता रही हूँ, ये इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन आप इस फॉर्मेट में भी लिख सकते हो या फिर आप इस फॉर्मेट में भी लिख सकते हो, या फिर यहाँ पे भी आप ऐसे के एल वाले फॉर्मेट में भी लिख सकते हो, ठीक है। अब दोनों ही केस में हमें क्या दिख रहा है, हाइड्रोजन के पास एक वैलेंस इलेक्ट्रॉन है, ऑक्सीजन के पास छह वैलेंस इलेक्ट्रॉन्स हैं, है ना। यानी कि और ऊपर से हमें क्या दिख रहा है, ऑक्सीजन एक एटम है, हाइड्रोजन के, हाइड्रोजन के यहाँ पे दो एटम्स हैं, ठीक है। अब हाइड्रोजन के पास एक ही वैलेंस Electron है, ऑक्सी ये इस हाइड्रोजन के पास भी एक वैलेंस Electron है, लेकिन ऑक्सीजन के पास कितने हैं? छह वैलेंस इलेक्ट्रॉन्स हैं। अब देखो ऑक्सीजन को दो चाहिए, लॉजिकली सोचो दो और चाहिए तो एक अगर ये हाइड्रोजन शेयर कर देगा, एक दूसरा वाला हाइड्रोजन शेयर कर देगा तो ऑक्सीजन का ऑक्टेट पूरा हो जाएगा। तो यानी कि ऑक्सीजन के पास एक दो तीन चार लेट से पाँच छः है। तो इस ऑक्सीजन के साथ अगर ये हाइड्रोजन अपना एक शेयर कर देगा, ये अपना एक शेयर कर देगा, तो ऑक्सीजन का देखो ऑक्सीजन का ऑक्टेट पूरा हो गया, है कि नहीं। अब अगर हाइड्रोजन की बात करें, हाइड्रोजन के पास एक है, अगर ऑक्सीजन अपना एक Electron इस हाइड्रोजन के साथ शेयर कर देगा तो इसका डुप्लेट पूरा हो जाएगा। सिमिलरली इस हाइड्रोजन के पास एक है, अगर ऑक्सीजन अपना एक Electron शेयर कर देगा तो इस हाइड्रोजन का डुप्लेट भी पूरा हो जाएगा। यानी कि तीनों का, ऑक्सीजन और दोनों हाइड्रोजन का ऑक्टेट या डुप्लेट पूरा हो गया। तो ये हो गया हमारा Electron Dot Structure. मतलब इसे आप ऐसे लिख सकते हो। अब यहाँ पे आप सोच रहे होगे कि मैंने इस एंगल के फॉर्म में बनाया है because generally H two O का एक एंगुलर स्ट्रक्चर होता है जो आप अपने सीनियर क्लासेस में जाके पढ़ोगे। तो कुछ इस तरीके से हो जाएगा हमारा एच टू ओ का Electron Dot Structure. चलो भाई एक और लास्ट एग्जाम्पल प्रैक्टिस करते हैं which is Methane, यानी कि सी एच फोर। ठीक है, तो Methane का Electron Dot Structure कैसे बनाएंगे? अब तक थोड़े से यूज्ड तो हो ही चुके हो। इसमें दो एटम्स इन्वॉल्व हैं, carbon और hydrogen. Hydrogen one S one यानी कि इसमें एक वैलेंस Electron है, carbon one S two, two S two, two P two, यानी कि इसमें टोटल कितने वैलेंस इलेक्ट्रॉन्स हैं? चार वैलेंस इलेक्ट्रॉन्स हैं। ठीक है, तो carbon को चार और Electron चाहिए ऑक्टेट पूरा करने के लिए, हाइड्रोजन को एक और Electron चाहिए, बट हाइड्रोजन कितने हैं? चार। इसका मतलब अगर मैं carbon को बीच में बिठा दूं और इसके चारों तरफ एक एक हाइड्रोजन रख दूं, इससे देखो दोनों का काम बन जाएगा। कैसे बनेगा? Carbon को चार और Electron चाहिए, हर एक हाइड्रोजन के पास एक एक Electron है और यहाँ चार हाइड्रोजन है, तो अगर सभी हाइड्रोजन अपना एक एक Electron carbon के साथ शेयर करेंगे तो carbon का तो काम बन जाएगा, क्योंकि कार-, carbon के पास खुद के एक दो तीन चार वैलेंस Electron है। अगर इन लोगों ने भी एक एक Electron शेयर कर दिया तो देखो इस तरीके से carbon का ऑक्टेट हो जा रहा है पूरा, है ना। अब बात करते हैं हाइड्रोजन की। अगर देखें इस हाइड्रोजन को अगर carbon एक Electron शेयर किया तो इसका काम बन गया, इसका भी काम बन गया, इसका काम भी बन गया और इसका काम भी बन गया। तो इस तरीके से सभी के ऑक्टेट पूरे हो रहे हैं and this is how we draw the electron structure of Methane. अब भाई कोवेलेंट बॉन्डिंग के बारे में इतनी बातें कर रहे हैं तो यहाँ पर एक छोटी सी चीज़ और डिस्कस कर लेते हैं which is polar covalent bond. Polar covalent bond क्या होता है? पोलर मतलब ऐसा Covalent Bond जिसमें कोई पोलैरिटी होती हो। पोलैरिटी कब आता है?
जब वो Covalent Bond जिनके बीच में बन रहा है उनके बीच में इलेक्ट्रोनेगेटिविटी का डिफरेंस हो। जैसे H2O, H2O में हाइड्रोजन के मुकाबले ऑक्सीजन ज़्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव है, इस वजह से हालांकि हाइड्रोजन और ऑक्सीजन के बीच में इलेक्ट्रॉन शेयर हो रहे हैं, बट स्टिल चूंकि ऑक्सीजन थोड़ा ज़्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव है इसलिए वो इलेक्ट्रॉन को थोड़ा सा you know अपनी तरफ खींचने की कोशिश करता है। एज अ रिजल्ट ऑक्सीजन में आ जाता है स्लाइट नेगेटिव चार्ज और हाइड्रोजन में आ जाता है स्लाइट पॉजिटिव चार्ज, और इस तरीके से डेवलप हो जाता है एक polarity in a Covalent Bond, और ऐसे Covalent Bond को हम कहते हैं Polar Covalent Bond. जैसे कि एक दूसरा एग्जाम्पल अगर हम लें अमोनिया का, अमोनिया होता है NH3, नाइट्रोजन के साथ तीन Covalent Bond बन रहे हैं हाइड्रोजन का। अब नाइट्रोजन और हाइड्रोजन के बीच में भी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी का काफ़ी डिफरेंस होता है, जिस वजह से ये जो शेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स हैं नाइट्रोजन और हाइड्रोजन के बीच में, उन इलेक्ट्रॉन्स को नाइट्रोजन थोड़ा सा अपनी तरफ खींच लेता है, इसलिए नाइट्रोजन में होता है स्लाइट नेगेटिव चार्ज, हाइड्रोजन में होता है स्लाइट पॉजिटिव चार्ज, और ये हो जाता है हमारा Polar Covalent Bond का एक एग्जाम्पल। तो बच्चों हमारा अगला टॉपिक है Allotropy. कुछ टाइम पहले मैंने बताया था कि carbon की एक खास बात यह भी है कि ये कई डिफरेंट फॉर्म्स में एग्जिस्ट करता है। इनफैक्ट एलिमेंट की जो ये वाली प्रॉपर्टी होती है जिसमें वो कई डिफरेंट फॉर्म्स में एग्जिस्ट करता है जो केमिकली सिमिलर होते हैं, मतलब केमिकली तो वो सारे के सारे carbon हैं लेकिन फिजिकली वो सारे अलग हैं। They are physically different but chemically similar. Physically different है बोलने का मतलब है कि उसमें जो एटम्स का अरेंजमेंट है that is different. For example अगर हम carbon की बात करें तो carbon के दो पॉपुलर Allotropes हैं Diamond एंड Graphite. अब Diamond और Graphite केमिकली अगर आप बोलोगे तो Diamond is also carbon, Graphite is also carbon, लेकिन ये दोनों एग्जैक्टली सेम चीज़ नहीं है। क्यों नहीं है? क्योंकि physically they are not same. Diamond का जो अरेंजमेंट है carbon एटम्स का वो कंप्लीटली डिफरेंट है देन Graphite के अंदर जो अरेंजमेंट है। तो चलो थोड़ा सा टाइम स्पेंड करेंगे to understand the allotropic forms of carbon. तो बच्चों जब हम carbon के Allotropes की बात करेंगे तो यहाँ पर हम दो कैटेगरीज की बात करेंगे, पहला क्रिस्टलिन carbon और दूसरा एमोर्फस carbon. क्रिस्टलिन carbon वैसे वाले, अ, स्ट्रक्चर्स कह लो जहां पर एक स्पेसिफिक अरेंजमेंट होता है एटम्स का, इस, इस कैटेगरी के अंदर फॉल करता है Graphite, Diamond, Buckminsterfullerene, ये तीन Allotropes इस कैटेगरी में फॉल करता है। अगर बात करते हैं हम एमोर्फस carbon की तो इस कैटेगरी में फॉल करता है कोल, चारकोल, लैम्प ब्लैक, ये सब भी carbon के ही फॉर्म्स है, बट इनमें कोई एटम का स्पेसिफिक अरेंजमेंट नहीं होता है, that is why they fall under the amorphous category. In fact यहां पर आप ये भी नोट कर सकते हो कि ये जो एमोर्फस carbon होते हैं ना, अगर इनके कॉम्पोजिशन को देखें तो they are actually made up of Graphite particles.
तो चलो अभी के लिए हम इन सारे फॉर्म्स को डिटेल में डिस्कस तो नहीं करेंगे, हम दो पॉपुलर फॉर्म्स को डिटेल में डिस्कस करेंगे and they are graphite and diamond. तो चलो बच्चों सबसे पहले बात करेंगे Graphite के बारे में। Graphite सबसे पहले देखेंगे इसके स्ट्रक्चर को। तो Graphite का स्ट्रक्चर होता है एक हेक्सागोनल एरे का स्ट्रक्चर, जो कि एक लेयर्ड स्ट्रक्चर होता है। अब मैंने तीन चीजें बता दी, हेक्सागोनल एरे और लेयर्ड। इसका मतलब क्या होता है इसको समझते हैं। हेक्सागन सभी को पता है, एक ऐसा पॉलीगन जिसके तीन साइड्स होते हैं। तो अब बड़े ध्यान से इस स्ट्रक्चर को देखो और देखते देखते समझते जाओ। यहाँ पे देखो एक हेक्सागन दिखेगा, one two three four five six, six sides वाला एक हेक्सागन है। इस तरह से बहुत सारे हेक्सागन ऐसे बने होते हैं, दैट इज वन लेयर। और इस तरह के हेक्सागोनल लेयर्स कई सारे होते हैं। जैसे देखो नीचे भी एक हेक्सागन दिख रहा होगा आपको, तो ये लेयर्ड स्ट्रक्चर इसलिए कहते हैं। एक एक हेक्सागोनल एरे होता है, एक एक लेयर हेक्सागन का होता है और ऐसे मल्टीपल लेयर्स होते हैं, ठीक है, इसीलिए ये लेयर्ड स्ट्रक्चर है। अब Graphite के स्ट्रक्चर में आप देखोगे कोई भी एक carbon, ये जो बॉल्स आप बीच में देख रहे हो दे आर ऑल carbon, तो कोई भी एक carbon तीन और carbon से जुड़ा होता है। बड़े ध्यान से देखो, अब यहाँ पे तो मैंने सिर्फ एक छोटा सा सैंपल बनाया है ताकि आपको मैं समझा सकूं। जैसे फॉर एग्जाम्पल अगर आप इस carbon की बात करो, ठीक है, नीचे वाले लेयर के साथ जो कनेक्शन है उसको आप भूल जाओ अभी, ठीक है, क्योंकि वो दो डिफरेंट लेयर्स के बीच में कोई बॉन्ड नहीं है, ठीक है। तो अगर एक लेयर की सिर्फ बात करो, इनफैक्ट हम लोग नीचे के लेयर को एक बार हटा देते हैं। तो अब अगर मैं सिर्फ एक सिंगल लेयर की बात करूं जो कि इस तरह से हेक्सागोनल लेयर होता है, यहाँ पर मैंने सिर्फ दो हेक्सागन लिए थे, ऐसे बहुत सारे हेक्सागोनल एरे होते हैं, ठीक है। तो किसी भी एक carbon को अगर आप देखोगे, जैसे इस वाले ब्लैक वाले बॉल को अगर आप देखो विच इज carbon, तो ये इधर एक पर्पल वाले से जुड़ा हुआ है, इधर एक ब्लू वाले से और पीछे की तरफ एक ब्लैक वाले से, यानी कि ये एक carbon तीन और carbon से जुड़ा हुआ है। And this is true for all the carbon. अब आप कह सकते हो कि मैम ये वाला ब्लैक वाला तो सिर्फ दो से जुड़ा हुआ है, वो इसलिए क्योंकि मैंने सिर्फ दो ही हेक्सागन बनाए हैं, बट यहाँ पे Graphite में तो और हेक्सागन होंगे इधर भी, तो ये भी एक और carbon से जुड़ा होगा। तो बेसिकली एक लेयर में हर एक carbon तीन और carbon से जुड़ा हुआ होगा और बनाएगा हेक्सागोनल एरे। और इस तरह के हेक्सागोनल एरे के कई लेयर्स होंगे, उस वजह से इसे हम कहते हैं लेयर्ड स्ट्रक्चर। अब ये जो लेयर्स होते हैं, जैसा कि मैंने बताया, लेयर्स के बीच का जो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन होता है दैट इज क्वाइट वीक, मतलब ये ऊपर का लेयर उसके नीचे के लेयर से बहुत स्ट्रांगली बॉन्डेड नहीं होता है। इसी वजह से ये दो layers can slide and slip over each other, तो ये एक दूसरे पे स्लाइड भी कर सकते हैं और उसी कारण से Graphite की प्रॉपर्टी होती है that they are smooth and slippery. तो अगर कोई आपसे पूछे कि Graphite स्मूथ और स्लिपरी क्यों होता है, क्योंकि इसके, इसका लेयर्ड स्ट्रक्चर होता है और इनके लेयर्स के बीच का जो इंटरमॉलिक्यूलर अट्रैक्शन होता है दैट इज वीक, और इस वजह से the layers can slide over each other और उसी वजह से graphite is slippery and smooth in nature. In fact graphite के इस स्ट्रक्चर की अगर हम बात करें तो ये टू डायमेंशनल स्ट्रक्चर है, राइट, क्योंकि इसमें ये लेयर्स के फॉर्म में पूरा स्ट्रक्चर है, so it is a two dimensional structure.
आ, अगर बात करें इसके प्रॉपर्टी की तो हम देखते हैं कि Graphite जो है it is a good conductor of electricity. अब आपको कुछ याद आया? कुछ टाइम पहले जब हम Covalent Compounds की प्रॉपर्टीज़ की बात कह रहे, कह, कर रहे थे तो मैं कह रही थी कि जो Covalent Compounds होते हैं वो सभी क्या होते हैं, generally they are poor conductors of electricity. हालांकि carbon के केस में एक एक्सेप्शन है और वो एक्सेप्शन है अपना यही Graphite. तो Graphite एक एक्सेप्शन है कि ये पुअर कंडक्टर ना हो के गुड कंडक्टर ऑफ इलेक्ट्रिसिटी है। तो जाहिर सी बात है आप जानना चाहोगे कि ऐसा क्यों है, तो उसका आंसर लाई करता है Graphite के इस स्ट्रक्चर में। हमने क्या देखा कि Graphite का हर एक carbon जो है तीन और carbon से जुड़ा होता है, लेकिन हमें क्या पता है carbon टेट्रावैलेंट होता है, तो carbon के बाहर चार इलेक्ट्रॉन होते हैं, चार में से तीन तो भाई बिजी हो गए ये तीन बॉन्ड बनाने में, लेकिन एक जो है अभी भी वेला रह गया, एक जो है वो फ्री रह गया। और ये फ्री इलेक्ट्रॉन क्या कर सकता है, जहां पे भी आपको फ्री चार्जेस मिलेंगे उन फ्री चार्जेस के मूवमेंट से क्या हो सकता है, करंट। तो जहां पे भी फ्री इलेक्ट्रॉन्स हैं, फ्री चार्ज पार्टिकल्स हैं, तो उनका काम ही है करंट कैरी करना, और इसी वजह से graphites are good conductor of electricity. तो चलो बच्चों अब देखते हैं हम carbon का दूसरा एलोट्रॉप विच इज Diamond. हीरा है सदा के लिए, है ना। तो चलो Diamond का जो स्ट्रक्चर होता है ये बहुत ही रिजिड स्ट्रक्चर होता है। इनफैक्ट I am sure आप सभी को पता होगा that diamond is the hardest substance known. इतना हार्ड होता है ये, और इसके हार्डनेस का कारण इसका रिजिड स्ट्रक्चर होता है। तो चलो देखते हैं कि Diamond का स्ट्रक्चर कैसा होता है। तो Diamond का एक थ्री डायमेंशनल स्ट्रक्चर होता है कुछ इस तरीके का, बहुत ही कॉम्प्लेक्स सा दिख रहा होगा, इसको देख के ही पता चल रहा है it is like a network structure, right. बड़े ध्यान से स्ट्रक्चर को समझना है। ये बीच वाले ब्लैक बॉल पे फोकस करो और ध्यान से देखो दैट ये वाला जो बॉल है ना, ये एक, दो, तीन और चार, चार और carbon से कनेक्टेड है। ये सारे ब्लैक कलर के जो बॉल्स है दे रिप्रेजेंट carbon. तो Diamond के स्ट्रक्चर में आप देखोगे एक carbon चार और carbon से बॉन्डेड है, ऑब्वियसली कोवेलेंटली बॉन्डेड है, ठीक है। तो ये एक मोर और लेस टेट्राहेड्रन टाइप का स्ट्रक्चर बनाता है। ये वाले बीच वाले carbon को देखो, बीच वाले इस ब्लैक बॉल को देखो, ये ऊपर की तरफ इससे कनेक्टेड है, पीछे की तरफ इससे, डायगोनली साइड की तरफ इससे, और डायगोनली इस साइड की तरफ इससे। तो एक carbon चार से कनेक्टेड है, फिर ये वापस एक, दो, तीन, चार से कनेक्टेड है, ये भी वापस एक, दो, तीन और चार से कनेक्टेड है। तो ये सारे ही carbon जो है ना चार और carbon से कनेक्टेड है, और इस तरह के कनेक्शन की वजह से हमें ये three dimensional network rigid structure हमें मिलता है। और ये जो Covalent Bonds carbon आपस में बनाते हैं ये बहुत ही स्ट्रॉन्ग और स्टेबल बॉन्ड्स होते हैं जिन्हें हम आसानी से तोड़ नहीं सकते हैं, और उसी वजह से Diamond जो है ये काफी हार्ड होता है। अगर Diamond के इलेक्ट्रिसिटी कंडक्शन की बात करें तो diamond is a poor conductor of electricity, bad conductor होता है। क्यों? क्योंकि अब आप खुद सोचो, एक carbon चार और carbon से जुड़ा हुआ है और carbon क्या होता है, टेट्रावैलेंट होता है, तो ये चार ही बॉन्ड बना सकता है। तो भाई जो चार इलेक्ट्रॉन इसके पास थे, चारों तो बॉन्ड बनाने में लग गए, तो फ्री इलेक्ट्रॉन तो बचा ही नहीं, तो फिर करंट कैरी कौन करेगा? कोई नहीं। इसीलिए ये करंट कैरी करते नहीं है and they are bad conductors of electricity. तो हमारा तीसरा एलोट्रॉप है Buckminsterfullerene, which is carbon 60, C sixty, yes you heard it right. तो यहाँ पर ये जो 60 carbon एटम्स हैं ये अरेंज्ड होते हैं in the shape of a football. Obviously it is a three dimensional structure and this is a dark solid at room temperature. अगर इसके सॉफ्टनेस और हार्डनेस की बात करें तो स्ट्रक्चर को देख के शायद लग रहा होगा कि it is super hard, but it is neither too hard not too soft. तो बच्चों carbon के Allotropes को डिस्कस करने के बाद अब हम डिस्कस करने वाले हैं about catenation. What is catenation? ये वही प्रॉपर्टी है जिसके बारे में हम पहले भी कई बार बात कर चुके हैं, which is carbon की यूनिक एबिलिटी जिससे carbon अपने ही जैसे लोगों के साथ बॉन्ड बना सकता है। मतलब carbon carbon के साथ ही बॉन्ड बना सकता है और ये जो बॉन्ड्स बनते हैं they are quite strong, quite stable, जिसकी वजह से बहुत सारे carbon जुड़ जुड़ के सेल्फ कंबाइन करके लंबे लंबे चेन्स बना सकता है, ढेर सारे कंपाउंड्स बना सकता है। Carbon दो, दो carbon आपस में सिंगल Covalent Bond बना सकते हैं, डबल Covalent Bond बना सकते हैं और ट्रिपल Covalent Bond भी बना सकते हैं। तो बच्चों जैसे ही हम Carbon Compounds की बात करते हैं, बहुत से लोगों को ऐसा लगता है कि Carbon Compounds मतलब Organic compounds, Organic compounds मतलब Carbon Compounds. लेकिन मैं यहाँ पे ये जो डाउट है इसको क्लैरिफाई करना चाहूँगी कि ऐसा हमेशा नहीं होता है कि सारे Carbon Compounds ऑर्गेनिक है और सारे Organic compounds carbon है। तो Organic compounds वो कंपाउंड्स होते हैं जिनमें carbon तो होता ही है, साथ ही साथ हाइड्रोजन भी होता है, मतलब carbon प्रेजेंट होता है और carbon हाइड्रोजन के साथ बॉन्डेड भी होता है, दोनों चीज़ें होती है। और इन कंपाउंड्स को हम Organic compounds कहते इसलिए हैं because इन कंपाउंड्स का ओरिजिन होता है plants and other living organisms, इस वजह से इन्हें Organic compounds कहा जाता है। लेकिन बहुत सारे ऐसे कंपाउंड्स हैं जिनमें carbon होता है बट वो Organic compounds नहीं कहलाते हैं, जैसे कि carbides, oxides of carbon, carbonates, hydrogen carbonates, इन सभी में अगर आप देखो इनमें carbon तो होता है बट ये जो है ये Organic compounds नहीं कहलाते हैं। जैसे oxides of carbon, carbonates, hydrogen carbonates, carbides, इन सब में carbon तो होता है बट ये Organic compounds नहीं है, लेकिन ये Carbon Compounds हैं, राइट। तो इसका मतलब जिन भी कंपाउंड्स में carbon है उनको आप Carbon कंपाउंड कह सकते हो, लेकिन Organic compounds आप उनको कहोगे जिनमें carbon है और carbon हाइड्रोजन का बॉन्डिंग भी है, और ये जो कंपाउंड्स हैं ये पाए जा रहे हैं लिविंग ऑर्गेनिज्म से, जैसे कि Methane, ईथेन एक्सेट्रा। इतने large number of Organic compounds पाए जाते हैं कि हम Chemistry के अंदर ऑल टुगेदर एक अलग ब्रांच बना दिया है ऑर्गेनिक Chemistry का, है ना। तो क्या रीज़न है, अब तक आप खुद ही आंसर कर सकते हो क्योंकि हमने ये सारे रीजंस ऑलरेडी डिस्कस कर लिए। क्या रीज़न है कि हमें इतने सारे, इतने large number of Organic compounds मिलते हैं? पहला रीज़न carbon की वही Catenation वाली प्रॉपर्टी, यूनिक एबिलिटी की carbon carbon के साथ बॉन्ड बना सकता है। दूसरा, ये जो carbon carbon बॉन्ड्स होते हैं ये बहुत ही बेहतरीन, बहुत ही स्ट्रॉन्ग और स्टेबल बॉन्ड्स होते हैं।
तीसरा, carbon का टेट्रावैलेंस, यानी कि carbon के वैलेंस शेल में जो चार इलेक्ट्रॉन्स हैं ना, वो होने की वजह से carbon के लिए इलेक्ट्रॉन देना और लेना बराबर होता है। इस वजह से carbon बिलीव करता है शेयरिंग में और वो Covalent Bond बना के सभी के साथ आसानी से बॉन्ड बना लेता है। चौथा, ना सिर्फ खुद के साथ बल्कि दूसरों के साथ भी बड़े आसानी से ये बॉन्ड बनाता है, चाहे हाइड्रोजन हो, चाहे नाइट्रोजन हो, चाहे ऑक्सीजन हो, चाहे सल्फर हो, carbon इन सब के साथ बॉन्ड बना पाता है। तो ये कुछ चार ऐसे रीजंस हैं जिसकी वजह से हम देखते हैं हमारे आसपास इतने सारे Organic compounds एग्जिस्ट करते हैं। तो भाई अब Carbon Compounds की कहानी शुरू हो चुकी है। मतलब जो सबसे पहली चीज हम डिस्कस करेंगे that is Hydrocarbon. नाम से ही साफ-साफ पता चल रहा है हाइड्रोजन का हाइड्रो और carbon, मतलब ऐसे कंपाउंड्स जिसमें carbon और हाइड्रोजन हो उन्हें हम कहते हैं Hydrocarbons. Hydrocarbons कई तरह के होते हैं, मेजरली दो कैटेगरीज में हम कैटेगराइज करते हैं, Aliphatic Hydrocarbon and Cyclic Hydrocarbon. Aliphatic मतलब जो स्ट्रेट चेन Hydrocarbons होते हैं, मतलब carbon के साथ carbon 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 <laughs> ऐसे करते करते स्ट्रेट चेन, स्ट्रेट चेन हो या ब्रांच्ड चेन हो, बेसिकली वहां पे साइकिल या फिर सर्कल नहीं बनता है, मतलब carbon का बॉन्ड होते होते सर्कल नहीं बनता है। तो वो वाले जो स्ट्रेट चेन या ब्रांच्ड चेन Hydrocarbons हैं उन्हें हम Aliphatic Hydrocarbon के अंदर कैटेगराइज करते हैं। दूसरी तरफ है Cyclic Hydrocarbon. साइक्लिक नाम से पता चल रहा है इसमें एक साइकिल या फिर सर्कल बनता है। सर्कल बोले तो मान लो इस carbon से तुमने बॉन्डिंग शुरू करी, carbon से बॉन्ड बना और carbon से बॉन्ड बनते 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 वापस उसी carbon पे आ गए, यानी कि एक सर्कल हो गया, एक Cyclic Hydrocarbon बन गया। ठीक है, ओके। अब इनको हम फर्दर कैटेगराइज कर सकते हैं, जैसे कि Aliphatic Hydrocarbons को हम फर्दर कैटेगराइज कर सकते हैं into two types, saturated and unsaturated. Saturated Hydrocarbons वो होते हैं जिनके अंदर सिर्फ सिंगल बॉन्ड होता है और किसी भी तरह का बॉन्ड देखने को नहीं मिलता है। दूसरी तरफ एंड UnSaturated Hydrocarbons वो होते हैं जिनके अंदर हमें डबल बॉन्ड या फिर ट्रिपल बॉन्ड भी देखने को मिलता है। तो जहां पे सिर्फ सिंगल बॉन्ड मिलता है, यानी कि जो Saturated Hydrocarbons है उन्हें हम कहते हैं Alkanes. जहां पे डबल बॉन्ड दिखने को मिलता है अनसैचुरेटेड वालों में, उसे हम कहते हैं एल्कीन, और जिनमें ट्रिपल बॉन्ड देखने को मिलता है उन्हें हम कहते हैं एल्काइन। याद रहेगा क्योंकि अब आगे की सारी कहानी एल्केन एल्कीन एल्काइन पर ही चलने वाली है। ठीक है, अब दूसरी तरफ ठीक उसी तरीके से Cyclic Hydrocarbon को भी हम फर्दर दो टाइप में कैटेगराइज कर सकते हैं। पहला टाइप है साइक्लो एल्केन्स, यानी कि नाम देखो एल्केन से पता चल रहा है कि यहाँ पे सारे सिंगल बॉन्ड्स हैं तो उन्हें हम साइक्लो एल्केन कहेंगे। और दूसरा है एरीन्स। एरीन्स मतलब जिन Cyclic Hydrocarbon में हमें डबल बॉन्ड भी देखने को मिलता है उन्हें हम कहते हैं एरीन्स। ठीक है, तो एक लगभग समझ में आ गया कि Hydrocarbons होते क्या हैं, कौन-कौन से टाइप के होते हैं। चलो आगे बढ़ते हैं। तो बच्चों सबसे पहले बात करेंगे Alkanes की। एल्केन, जैसे कि मैंने बताया एल्केन में क्या होता है, एल्केन में होता है सिंगल बॉन्ड। ठीक है, आ, इनका जो जनरल फार्मूला होता है, जितने भी Alkanes हैं वो इस जनरल फार्मूला को फॉलो करते हैं, which is C N H two N plus two. अब यहाँ पे ना थोड़ा सा मतलब कंफ्यूजन सा हो जाएगा कि मतलब Alkanes का एक फॉर्मूला है, मतलब दुनिया में जितने भी Alkanes हैं वो इस फॉर्मूला के मतलब को फॉलो करेंगे। And the answer is yes. जैसे एग्जाम्पल देती हूँ, एल्केन का सबसे सिंपलेस्ट एल्केन का एग्जाम्पल है Methane, which is C H four. एक Carbon चार हाइड्रोजन से बॉन्ड कर रहा है, ठीक है। देखो इस फॉर्मूला के लिए ट्रू है C N H two N plus two. अगर एन की वैल्यू वन है तो एच की वैल्यू एच के साथ कितने लगेंगे, two N plus two which is four, तो C H four, right, methane. अब बात करो ईथेन की, ethane is C two H six. देखो स्ट्रक्चर ऐसा है, दो Carbon और टोटल छह हाइड्रोजन, एंड ये भी इस फॉर्मूला के लिए ट्रू है। अगर बात करें प्रोपेन की, सी थ्री एच एट, तीन Carbon है और आठ हाइड्रोजन है, ये भी इस फॉर्मूला के लिए ट्रू है। सो द क्वेश्चन इज कि कैसे एक जनरल फॉर्मूला बन गया। The logic is very very simple बच्चों, क्योंकि Carbon जो है वो चार ही बॉन्ड तो बना सकता है, बिकॉज Carbon इज टेट्रावैलेंट, तो वो पांचवा बॉन्ड तो किसी से बना ही सकता नहीं है, है कि नहीं। तो Carbon हमेशा चार बॉन्ड बनाएगा। अब आप देखो Methane है, Methane में मैंने बोल दिया कि भाई Methane के पास Carbon एक ही है, अब अगर एक ही Carbon है तो वो कितने हाइड्रोजन से जुड़ सकता है, चार, राइट। अगर ईथेन है, मैंने बोल दिया Carbon दो है, अब दो Carbon आप बोलोगे एक Carbon चार हाइड्रोजन से जुड़ सकता है तो दो Carbon आठ हाइड्रोजन से जुड़ सकता है, बट ऐसा नहीं होता है क्योंकि ये दोनों Carbon आपस में भी तो जुड़ेंगे, है कि नहीं। और चूंकि ये एल्केन है तो ये सिंगल बॉन्ड से जुड़ रहे हैं, तो अब इन दोनों Carbon को एक एक Electron तो आपस में ही मिल जा रहा है, राइट। तो अब ईच Carbon की जो Electron की रिक्वायरमेंट है वो चार नहीं है, वो तीन है। इस Carbon को तीन और बॉन्ड बनाने हैं, उस Carbon को तीन और बॉन्ड बनाने हैं, तो इधर तीन हाइड्रोजन उधर तीन हाइड्रोजन, तो छः। तो बेसिकली Carbon जो कि टेट्रावैलेंट है, तो हमें पता होता है कि Carbon के साथ चार और चीज़ें जुड़ सकती है, चाहे वो Carbon हो चाहे वो हाइड्रोजन हो। तो उस लॉजिक से हमने Alkanes के लिए, और Alkanes में हमें पता है कि सिंगल बॉन्ड ही रहेगा, डबल बॉन्ड का कोई सीन नहीं है, तो इसलिए Alkanes के लिए हमने ये जनरल फॉर्मूला बना दिया है which is C N H two N plus two. अगर हम Alkanes की रिएक्टिविटी की बात करें तो Alkanes केमिकली अनरिएक्टिव होते हैं, क्योंकि ये जो Carbon Carbon या Carbon हाइड्रोजन बॉन्ड्स होते हैं ना, ये बहुत ही तगड़े होते हैं, बहुत ही स्ट्रॉन्ग और स्टेबल होते हैं, और इस वजह से इन्हें तोड़ना बिल्कुल आसान नहीं है। ये फेविकॉल के जोड़ की तरह है एग्जैक्टली। तो काफ़ी स्ट्रॉन्ग और स्टेबल बॉन्ड्स होने की वजह से इन्हें तोड़ना आसान नहीं होता है, इसीलिए ये बहुत कम रिएक्टिव होते हैं, दे आर ऑलमोस्ट अनरिएक्टिव। तो बच्चों अगर हम एल्केन की एग्जाम्पल्स की बात करें तो ऐसा नहीं है कि सिर्फ Methane, ईथेन, प्रोपेन पे आके एग्जाम्पल्स रुक जाते हैं, बड़े लंबे लंबे Alkanes भी बनते हैं जहां पे 10-10 Carbon वाले, 15-15 Carbon वाले भी एल्केन के चेन्स होते हैं और ऐसे कंपाउंड्स एग्जिस्ट करते हैं। तो इनको हमने Methane, ईथेन, प्रोपेन ये सब नाम इनके कैसे आए, ये सारी बातें हम थोड़ी देर में डिस्कस करेंगे जब हम डिस्कस करेंगे नॉमेनक्लेचर। तो चलो आगे बढ़ते हैं और देखते हैं Alkenes के क्या हालचाल हैं।
Alkenes मैंने पहले ही बताया था, इनमें डबल बॉन्ड देखने को मिलता है, ठीक है। तो इसीलिए जो Alkenes होते हैं इनके लिए भी हमने एक जनरल फॉर्मूला बना दिया which is C N H two N. कैसे बनाया? इनके केस में देखो क्या होगा, अब डबल बॉन्ड होने के लिए हमें कम से कम दो carbon तो चाहिए, वरना carbon, क्योंकि डबल बॉन्ड carbon और हाइड्रोजन के बीच में तो हो ही नहीं सकता है। क्यों नहीं हो सकता है मैम? क्योंकि हाइड्रोजन के पास एक ही Electron है, तो वो एक ही Electron तो शेयर कर सकता है। डबल बॉन्ड बनाने के लिए उसे दो Electron शेयर करने पड़ेंगे, मतलब अपने दो Electron देने पड़ेंगे जो उसके पास है नहीं। तो इसका मतलब अगर डबल बॉन्ड बनना है, दो carbon तो कम से कम चाहिए। तो इसका मतलब हमें मीथीन जैसा कोई कंपाउंड नहीं मिलेगा, यानी कि एक carbon वाला एल्कीन डजेंट एग्जिस्ट। तो दो carbon वाले एल्कीन को ही देख लेते हैं, जैसे कि ये जिसे हम कहते हैं इथीन, इसको देखो। अब carbon चार बॉन्ड बना सकता है, जिसमें से डबल बॉन्ड तो इसने दूसरे carbon के साथ ही बना लिया है, तो इसका मतलब अब ये दो सिंगल बॉन्ड और बना सकता है। तो ये वाला carbon दो हाइड्रोजन के साथ जुड़ेगा, वो वाला carbon दो और हाइड्रोजन के साथ जुड़ेगा, तो बन जाएगा सी टू एच फोर, यानी कि as per our general formula C N H two N, right. तो ये होते हैं Alkenes. अगर इनके रिएक्टिविटी की बात करें बच्चों, तो हम देखते हैं कि Alkenes Alkanes के मुकाबले ज़्यादा रिएक्टिव होते हैं। पता है ऐसा क्यों? क्योंकि ये जो डबल बॉन्ड्स होते हैं ना, ये डबल बॉन्ड्स हमारे सिंगल बॉन्ड से कमज़ोर होते हैं। यस, क्यों होते हैं कमज़ोर? अब इसको समझाने के लिए ना मुझे आपको थोड़ा सा कुछ और समझाना पड़ेगा आउट ऑफ द ट्रैक। जो सिंगल बॉन्ड होता है ना, that is sigma bond, यानी कि वो ओवर, मतलब ये जो बॉन्ड्स बनते हैं ना, ये बेसिकली आप अपनी इलेवेंथ क्लास में पढ़ोगे Chemistry में, जहाँ पर हम आपको सिखाएंगे कि कैसे एग्जैक्टली बॉन्ड बनते हैं। अभी तो हम इतना बोल के छोड़ दे रहे हैं कि भाई Electron की शेयरिंग से बॉन्ड बन रहा है। जब आप आगे जाके देखोगे कि एग्जैक्टली किस तरह के ओवरलैप से ये बॉन्ड्स बनते हैं। एक ओवरलैप होता है ऐसे हेड ऑन ओवरलैप, उस समय जो बॉन्ड बनता है that is sigma bond. एक होता है side wise overlap, side wise overlap से जो बॉन्ड बनता है वो होता है पाई बॉन्ड, ठीक है। अभी ना मैं इनके डिटेल में नहीं जाऊंगी, मैं सिर्फ आपको एक आइडिया देना चाह रही हूँ। तो सिंगल बॉन्ड जो होता है ना वो सिग्मा बॉन्ड होता है, जो कि स्ट्रांग होता है, एकदम स्ट्रांग एंड स्टाउट। लेकिन जैसे ही हम डबल बॉन्ड ट्रिपल बॉन्ड की बात करते हैं तो वहां पर पाई बॉन्ड आ जाता है, और पाई बॉन्ड काफ़ी कमज़ोर होता है। साइड वाइज ओवरलैप हो रहा है तो इतना स्ट्रेंथ नहीं आता है। जैसे हेड ऑन ओवरलैप ऐसे करके ओवरलैप होगा तो एकदम तगड़ा ओवरलैप होगा, राइट। लेकिन साइड वाइज ओवरलैप होगा तो उतना तगड़ा जो बॉन्डिंग है ना बनेगा नहीं। तो इस लॉजिक को याद रखना तो आपको याद रखने में आसानी होगी कि तो जब डबल बॉन्ड जो है वो सिंगल बॉन्ड से कमज़ोर होता है, कमज़ोर होता है तो दूसरे आते हैं अटैक करते हैं, तो ये रिएक्ट कर जाते हैं, है ना। तो इसीलिए Alkenes की जो रिएक्टिविटी होती है वो Alkanes से ज़्यादा होती है। अब अगर Alkenes के एग्जाम्पल्स की बात करें तो यहाँ पर भी आपको दो carbon का, तीन carbon का, चार carbon का, पाँच carbon का, दस carbon का Alkenes देखने को मिल जाएगा, जिसे हम नेम करते हैं as ethene, propene, butene, pentene etcetera. ठीक है, तो बच्चों एल्कीन के बाद किसका नंबर है? नंबर है Alkynes का। जैसा मैं पहले ही बता चुकी हूँ कि Alkynes में देखने को मिलता है ट्रिपल बॉन्ड। यस, तो आपको क्या लगता है इनका भी एक जनरल फॉर्मूला होगा? बिल्कुल होगा। ट्रिपल बॉन्ड बनने के लिए भी कम से कम हमें दो carbon चाहिए। मान लो दो carbon ले लिया, अब क्या है, ये carbon चार बॉन्ड बना सकता है, वो भी चार बना सकता है, तीन तो इन्होंने आपस में ही बना लिए, है कि नहीं? ट्रिपल बॉन्ड बना लिया मतलब तीन सिंगल बॉन्ड टाइप का ही हो गया, मतलब उतने इलेक्ट्रॉन्स इसको मिल गए, इसको छह इलेक्ट्रॉन मिले गए। अब इसे दो और अब इसे एक और इलेक्ट्रॉन की जरूरत है एक्चुअली, क्योंकि इस carbon के पास अपने तो चार थे ही, तीन इसने पड़ोसी के भी शेयर कर लिए, अब इसको एक और चाहिए तो एक और हाइड्रोजन के साथ जुड़ेगा। तो यानी कि ये carbon एक और हाइड्रोजन के साथ बॉन्ड करेगा, वो carbon भी एक और हाइड्रोजन के साथ बॉन्ड करेगा और बन जाएगा सी टू एच टू। यानी कि Alkynes का जनरल फॉर्मूला होगा C N H two N minus two. ठीक है, क्लियर है। रिएक्टिविटी की अगर हम बात करें तो ये काफ़ी रिएक्टिव होते हैं, क्योंकि जैसा मैंने बताया था कि यहाँ पे देखो सिंगल बॉन्ड था मतलब सिग्मा बॉन्ड, डबल बॉन्ड हुआ मतलब उसमें सिग्मा बॉन्ड है, एक पाई बॉन्ड आ गया, ट्रिपल बॉन्ड हुआ मतलब एक सिग्मा बॉन्ड है, दो पाई बॉन्ड्स आ गए, तो मतलब इनके जो बॉन्ड की जो स्ट्रेंथ है वो ये और कम हो गई, तो और इजी टू ब्रेक है and therefore they are more reactive. ठीक है, एग्जाम्पल्स की अगर बात करें तो ट्रिपल बॉन्ड वाले भी आपको दो carbon के, तीन carbon के, दस carbon के सब मिल जाएंगे। ठीक है, और नेमिंग हम थोड़ी देर में डिस्कस वैसे ही करेंगे। अब बच्चों ये जो एल्केन, एल्कीन, Alkyne ये जो नाम है पहली बार सुन रहे हो, काफ़ी चांस है कि आप कंफ्यूज हो सकते हो कि एल्केन सिंगल बॉन्ड वाला था या Alkyne, एल्कीन डबल बॉन्ड वाला था या एल्केन, राइट। इस तरह की कंफ्यूजन होने को हो सकती है, तो इसीलिए ये रहा आपके लिए एक मेमोरी ट्रिक। अगर आप देखो एल्केन, एल्कीन, Alkyne, इनके नाम में सिर्फ एक ही अल्फ़ाबेट का फ़र्क है, ए, ई और वाई। याद आपको ऐसे रखना है कि ए बी सी डी वाले ऑर्डर में, अल्फ़ाबेट्स के ऑर्डर में सबसे पहले आता है ए, फिर आता है ई, फिर आता है वाई। तो इसीलिए पहला वाला सिंगल बॉन्ड, फिर डबल बॉन्ड, फिर ट्रिपल बॉन्ड, ऐसे याद रख लेना, आराम से याद रहेगा। ए, ई और वाई, इसमें से सबसे पहले ए आता है, तो ए वाला जो है alkane that is single bond, फिर आता है ई, तो ई वाला जो एल्कीन है दैट इज डबल बॉन्ड, फिर आता है वाई, सो वाई वाला जो Alkyne है that is triple bond. Cyclic hydrocarbon का नंबर है अब। Cyclic Hydrocarbon, इसमें जैसे कि मैंने बताया कि सारे carbon जो है वो आपस में बॉन्ड करते हुए एक रिंग लाइक स्ट्रक्चर बनाते हैं। जैसे मान लो अगर मैं इस छः carbon वाले स्ट्रक्चर की बात करूं तो यहाँ पे देखो सारे के सारे छः carbon बॉन्ड बना रहे हैं आपस में, लेकिन वो बॉन्ड का पैटर्न ऐसे है कि वो एक सर्कल फॉर्म में, एक रिंग के फॉर्म में बॉन्ड बन रहा है। तो हर एक carbon चार बॉन्ड बना सकता है, दो वो अपने पड़ोसी carbon के साथ बना रहा है और बाकी दो हाइड्रोजन के साथ बना रहा है। और इस तरीके से हमें मिल रहा है छह carbon वाला Cyclic Hydrocarbon, जिसे हम कहते हैं साइक्लोहेक्सेन। उसी तरीके से इधर आपको दिख रहा है एक पांच carbon वाला Cyclic Hydrocarbon, जिसे हम कहते हैं साइक्लोपेंटेन। तो बच्चों अगर Cyclic Hydrocarbon ऐसा हो जिसके अंदर हमें सिर्फ और सिर्फ सिंगल बॉन्ड्स देखने को मिल रहे हैं तो उन्हें हम क्या कहते हैं, वो कैट फॉल करते हैं under the category of saturated cyclic hydrocarbon, जिसे हम कहते हैं साइक्लोएल्केन्स। एग्जैक्टली। तो अभी अभी जो एग्जाम्पल्स मैंने लिए थे, चाहे वो साइक्लोहेक्सेन हो या साइक्लोप्रोपेन हो या साइक्लोपेंटेन हो, ये सारे के सारे जो हैं they are examples of cycloalkanes. लेकिन अगर कभी एक Cyclic Hydrocarbon में, रिंग वाले हाइड्रोकार्बन में डबल बॉन्ड देखने को मिल जाए तो उसे हम कहते हैं एरीन्स। तो जैसे कि हमारा ये वाला कंपाउंड, यहाँ पे देखो carbon carbon के बीच में एक सिंगल बॉन्ड है, फिर डबल बॉन्ड, फिर सिंगल बॉन्ड, फिर डबल बॉन्ड। अब लगातार डबल बॉन्ड का होना पॉसिबल नहीं है, उसके कई सारे रीजंस हैं जो हम बाद में डिस्कस करेंगे। बट अभी के लिए आप ये जान लो कि ये जो कंपाउंड आपको स्क्रीन पर दिख रहा है ये एक सुपर डुपर पॉपुलर कंपाउंड है जिसे हम कहते हैं बेंजीन। यस, आगे की Organic Chemistry में आप देखना कि आप कितने सारे बेंजीन रिंग बनाते हो अलग-अलग टाइम पर, क्योंकि benzene is super duper important और हम बहुत सारे रिएक्शंस देखेंगे बेंजीन के, बेंजीन के स्ट्रक्चर के बारे में हम बहुत सारी बातें करेंगे। अभी नहीं, इस लेवल पे नहीं, थोड़े से आगे जाके, ठीक है। तो फिलहाल पहचान लो इसको, ये बेंजीन है, आगे काम आने वाला है। तो बोलने का मतलब है जब कभी ये रिंग वाले स्ट्रक्चर दिखते हैं उसमें आपको दो कैटेगरी के दिख सकते हैं कंपाउंड्स, एक तो वो वाले जिसमें सिर्फ सिंगल बॉन्ड्स हो यानी कि साइक्लोएल्केन्स, और दूसरे वो वाले जिसमें डबल बॉन्ड भी हो जिसे हम कहते हैं एरीन्स। अब बच्चों ये जो Hydrocarbons हैं, हमने देखा कि इन सब के नाम है, अलग-अलग नाम है, लंबे-लंबे नाम है। अब जब हम आगे चल के इनके रिएक्शंस वगैरह देखेंगे तो सब जगह इतने लंबे-लंबे नाम लिखना could be tedious and time taking. तो हमें कुछ शॉर्टकट चाहिए था। हमने बोला कि यार इस नाम को हम शॉर्टकट में कैसे लिख सकते हैं, फॉर्मूला से लिख सकते हैं। और यहाँ पर आप देखोगे फॉर्मूला भी एक नहीं है, चार तरह के फॉर्मूला है। अब आप सोचोगे कि मैम आप फॉर्मूले भी आप इतने टाइप के बता दो और चीज़ों को कॉम्प्लिकेट कर दो। वेल, चीज़ें कॉम्प्लिकेट नहीं होंगी, ये सिर्फ चार डिफरेंट ऑल्टरनेटिव्स हैं and they are very simple to remember. तो जो पहला फॉर्मूला है that is molecular formula. Molecular formula नाम से पता चलता है, ये हमें ये इंफॉर्मेशन देता है कि उस मॉलिक्यूल के अंदर जो एटम्स हैं, कितने एटम्स हैं, कौन से एटम कितने प्रेजेंट हैं। फॉर एग्जाम्पल let us से कि हम एक हाइड्रोकार्बन का एग्जाम्पल लेते हैं, लेट्स से इथीन, ठीक है। अब इथीन का मॉलिक्यूलर फार्मूला हम कैसे लिखते हैं, C two H four. C two H four हमें क्या बताता है, ये एक ऐसा कंपाउंड है जिसमें दो carbon है और चार हाइड्रोजन है, बस इतना इंफॉर्मेशन ये बताता है and this is the molecular formula.
दूसरा होता है स्ट्रक्चरल फॉर्मूला। स्ट्रक्चरल फॉर्मूला नाम से पता चल रहा है कि ये पूरा स्ट्रक्चर बताता है, मतलब हम पूरा स्ट्रक्चर बना के दिखाते हैं कि इसके अंदर जितने एटम्स हैं वो एक दूसरे से किस तरीके से बॉन्डेड है। मतलब अगर मैं उसी इथी, इथीन की बात करूं तो इसका स्ट्रक्चरल फॉर्मूला कुछ ऐसा होगा, सी डबल बॉन्ड सी, फिर हाइड्रोजन के साथ सारे सिंगल बॉन्ड्स। इसमें हम पूरे स्ट्रक्चर को दिखा रहे हैं कि स्ट्रक्चर कैसा है, ठीक। तीसरा होता है इलेक्ट्रॉन डॉट फॉर्मूला, यानी कि यहाँ पर हम इलेक्ट्रॉन को डॉट्स के फॉर्म में रिप्रेजेंट करते हैं और ये दिखाते हैं कि किस तरीके से उस कंपाउंड के बनने के दौरान इलेक्ट्रॉन शेयरिंग हो रही है। जैसे सी टू एच फोर यानी कि इथीन का जो इलेक्ट्रॉन डॉट फॉर्मूला होगा वो कुछ इस तरीके का दिखेगा, ठीक। एंड चौथा है कॉन्डेंस्ड फॉर्मूला। कॉन्डेंस्ड मतलब चीज़ों को, कॉन्डेंस का मतलब क्या बोल सकते हैं, चीज़ों को कॉम्पैक्ट कर देना। तो जो स्ट्रक्चरल फॉर्मूला है उसी को थोड़ा कॉम्पैक्ट वर्जन में लिखना, उसे हम कहते हैं कॉन्डेंस्ड फॉर्मूला। जैसे इस तरीके से पूरा स्ट्रक्चरल फॉर्मूला ना लिख के हमने लिख दिया C H two double bond C H two, C के साथ एच के जो बॉन्ड्स हैं वो हमने अलग से दिखाया नहीं, तो इसको थोड़ा सा शॉर्ट कर दिया, ठीक है। आप देखोगे अभी आगे चल के आप खुद भी मॉलिक्यूलर फार्मूला और कॉन्डेंस्ड फार्मूला इन दोनों को आप बहुत फ्रीक्वेंटली यूज करोगे as we study about the reactions. तो बच्चों इलेक्ट्रॉन डॉट स्ट्रक्चर का आइडिया तो हमने पहले ही ले लिया था। एक और बार यहाँ पर चूंकि हम अलग अलग फार्मूला अलग अलग स्ट्रक्चर की बात कर रहे हैं तो यहाँ पर एक क्विक रिकैप करेंगे हम कुछ Hydrocarbons के इलेक्ट्रॉन डॉट स्ट्रक्चर की, जहां पर एक तरफ है ईथेन तो एक तरफ है ईथीन और एक और तरफ है इथाइन, है ना। तो देखो ईथेन यानी कि दो carbon वाला alkane which is C two H six, ethane मतलब दो carbon वाला alkene that is C two H four, ethyne मतलब दो carbon वाला alkyne that is C two H two. ये इनके मॉलिक्यूलर फार्मूला हो गए, ठीक है। अब करते हैं हम इनके इलेक्ट्रॉन डॉट स्ट्रक्चर्स। तो अगर बात करते हैं इथेन की तो यहाँ पे दो carbon है, ठीक है, ये दो carbon हो गए और यहाँ पर सिक्स हाइड्रोजन है, यानी कि लेट्स से इस carbon के साथ तीन हाइड्रोजन इधर है और इस carbon के साथ तीन हाइड्रोजन इधर है, ठीक है। हर हाइड्रोजन के पास एक एक वैलेंस इलेक्ट्रॉन है। अगर carbon की बात करें तो हर एक carbon के पास चार चार वैलेंस इलेक्ट्रॉन है। तो हमने सारे इलेक्ट्रॉन्स को डॉट से रिप्रेजेंट कर दिया और हम क्या देख रहे हैं, देखो हाइड्रोजन को अगर carbon ही एक इलेक्ट्रॉन शेयर कर दिया हाइड्रोजन खुश है, ऐसे carbon एक इलेक्ट्रॉन शेयर किया हाइड्रोजन खुश है। तो इन सारे सिचुएशन में हाइड्रोजन का डुप्लेट पूरा हो गया। बात करते हैं carbon की। carbon के पास, इस carbon के पास खुद के इस carbon के पास खुद के चार इलेक्ट्रॉन थे, ऊपर से एक एक इलेक्ट्रॉन इन हाइड्रोजन के साथ शेयर किया, और अब अगर एक इलेक्ट्रॉन सामने वाला carbon भी शेयर करता है, लेट अस से एक इलेक्ट्रॉन ये हो गया, एक इलेक्ट्रॉन इस हाइड्रोजन वाला, एक इसका, एक ये वाले carbon का, तो ये सारे अगर carbon के साथ शेयर हो जाते हैं तो इस carbon का भी ऑक्टेट पूरा हो जाता है। ठीक उसी तरह इस carbon के साथ होता है, इसके खुद के चार इलेक्ट्रॉन्स हैं और अगर ये सामने वाले carbon का एक इलेक्ट्रॉन इन हाइड्रोजन के एक एक इलेक्ट्रॉन भी इसे मिल जाते हैं तो इस carbon का भी ऑक्टेट क्या हो जाता है, पूरा हो जाता है। तो इस तरीके से हम C to H six का Electron Dot Structure बना सकते हैं। ठीक इसी तरीके से अगर हम बात करें ईथीन यानी कि सी टू एच फोर का, यहाँ पे हम क्या देखते हैं, एक carbon है, एक और carbon है और इस टोटल चार हाइड्रोजन है, मतलब इस carbon के साथ दो हाइड्रोजन और इस carbon के साथ दो हाइड्रोजन। हमें पता ही है कि हाइड्रोजन के पास एक एक वैलेंस इलेक्ट्रॉन होता है। हमें ये भी पता है कि carbon के पास एक, दो, एक, दो, तीन, चार, चार वैलेंस इलेक्ट्रॉन्स होते हैं। ठीक है, यहाँ पे थोड़ा सा हमने डॉट्स अलग अरेंजमेंट से क्यों लिखा, क्योंकि यहाँ पे इधर तो हाइड्रोजन है नहीं, तो इधर डॉट बना के भी कोई फायदा नहीं है क्योंकि वो डॉट किसी के साथ शेयर हो नहीं पाएगा। तो यहाँ क्या होगा कि ये जो दो carbon है ना, अब जैसे हाइड्रोजन का तो देखो भाई पूरा हो रहा है डुप्लेट है ना, उसको एक एक इलेक्ट्रॉन carbon से मिल जा रहा है। लेकिन जब carbon के ऑक्टेट पूरी होने की बात करेंगे हम, तो carbon के पास खुद के एक, दो, तीन, चार इलेक्ट्रॉन है, एक एक इलेक्ट्रॉन दो हाइड्रोजन से मिल गया तो छः मिल गया, बट इसे दो और की ज़रूरत है, तो दो और देने वाला इसके पास एक ही ऑप्शन है, that is पड़ोसी वाला carbon. तो यानी कि पड़ोसी वाला carbon इसके साथ दो इलेक्ट्रॉन शेयर करेगा, यानी कि इस केस में क्या होगा, देखो ये carbon इस तरीके से इसका पूरा होगा ऑक्टेट। उसी तरीके से इस carbon की बात करें तो इस carbon का ऑक्टेट इस तरीके से पूरा होगा, है ना। तो यानी कि यहाँ पर क्या होगा, देखो दोनों carbon के बीच में दो पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन शेयर हो रहे हैं, यानी कि यहाँ पे carbon carbon के बीच में आ जा रहा है डबल बॉन्ड, और इस carbon के साथ दो हाइड्रोजन, इस carbon के साथ भी दो हाइड्रोजन। तो ये कौन सा, ये तो हो गया हमारा Electron Dot फॉर्मूला। ये कौन सा फॉर्मूला हो गया बताओ, कॉन्डेंस्ड फॉर्मूला एग्जैक्टली ये हो गया। तो अब इथाइन की बात करेंगे, यहाँ पे सी टू एच टू, दो carbon है, दो हाइड्रोजन है, एक एक carbon के साथ एक एक हाइड्रोजन। हाइड्रोजन की कहानी हमेशा वही है, इनके पास एक वैलेंस इलेक्ट्रॉन होता है, carbon के पास चार होता है, तो एक तो मान लो इधर हो गया और बाकी जो तीन है वो किन के साथ शेयर हो सकते हैं, पड़ोसी carbon के साथ ही हो सकते हैं और कोई चॉइस नहीं है, तो इसीलिए इन तीनों को मैंने इस साइड ही डिनोट कर दिया, है ना। तो ये हो गया इथाइन का Electron Dot Structure, समझ में आ गया होगा। हाइड्रोजन को एक इलेक्ट्रॉन carbon से मिला तो ये अपना डुप्लेट पूरा कर लिया, ये भी डुप्लेट पूरा कर लिया। जो carbon है इसने तीन इलेक्ट्रॉन पड़ोसी carbon के साथ ही शेयर कर लिया, तो मतलब चार तो इसके पास खुद ही थे है कि नहीं? इस carbon के पास चार इलेक्ट्रॉन तो खुद के थे, है ना, एक इलेक्ट्रॉन इस हाइड्रोजन से मिल गया, बाकी तीन इसने इस वाले carbon से ले लिया, तो ये carbon का ऑक्टेट भी पूरा हो गया। सिमिलरली इस वाले carbon का ऑक्टेट भी पूरा हो गया। तो इस तरीके से हम देख रहे हैं कि किस तरीके से ये जो Hydrocarbons है, चाहे एल्केन हो, एल्कीन हो या Alkyne हो, ये किस तरीके से मतलब बॉन्ड्स बनाते हैं आपस में। तो चलो थोड़े बहुत साइक्लो compounds के बारे में भी फोकस किया जाए। तो यहाँ बात करते हैं साइक्लोहेक्सेन की। तो यहाँ बात करते तो बच्चों यहाँ बात करते हैं साइक्लोहेक्सेन की। साइक्लोहेक्सेन, हेक्स मतलब इसमें छह carbon है, ठीक है, तो छह carbon है, साइक्लो मतलब ये एक रिंग बना रहा है। तो कैसा होगा, एक दो तीन चार पाँच और छः, छह carbon जो एक रिंग बना रहा है, ठीक है। अब देखो यहाँ पे बॉन्ड फॉर्मेशन किस तरीके से होगी, ठीक है। ये जो carbon है, इस carbon के पास चार वैलेंस इलेक्ट्रॉन है, तो दो वैलेंस इलेक्ट्रॉन्स मैंने दोनों तरफ लिख दिए क्योंकि ये दोनों से ये दोनों साइड के पड़ोसी carbon के साथ बॉन्ड बनाएगा। इसके अलावा जो बाकी दो इलेक्ट्रॉन हैं, ये बाकी दो इलेक्ट्रॉन है ये हाइड्रोजन के साथ बॉन्ड बनाएगा, ठीक है। सिमिलरली इस carbon के साथ भी एक इधर एक इधर, इन दोनों के लिए। सिमिलरली सभी के दो दो इलेक्ट्रॉन तो अपने पड़ोसी के साथ बॉन्ड बनाने के लिए ही काम आएगा, लेकिन सभी carbon में दो दो इलेक्ट्रॉन्स और हैं जो ये हाइड्रोजन के साथ बॉन्ड बनाने के लिए यूज करेंगे। अब भाई हाइड्रोजन किधर है आप सोच रहे होगे। अब ये जो इलेक्ट्रॉन है, ये इलेक्ट्रॉन के साथ इधर एक हाइड्रोजन, यहाँ पे एक हाइड्रोजन, यहाँ पर एक हाइड्रोजन, यहाँ पर एक और हाइड्रोजन, इधर एक हाइड्रोजन तो इधर एक और हाइड्रोजन, उसी तरीके से यहाँ पर एक हाइड्रोजन तो यहाँ पे एक और हाइड्रोजन, इधर भी है हाइड्रोजन और इधर भी है हाइड्रोजन, ठीक है। अच्छा यहाँ पर भी है ना हाइड्रोजन, यहाँ पे हाइड्रोजन, यहाँ पे हाइड्रोजन। तो बॉन्ड कैसा बन रहा है देखो, carbon carbon के बीच में इस तरीके से इन इलेक्ट्रॉन्स के बीच में बन जा रहा है सिंगल बॉन्ड। उसी तरीके से इन carbon के साथ हाइड्रोजन का भी ऐसे इस तरीके से बन रहा है सिंगल बॉन्ड, ठीक है। तो पहले बनाया था मैंने इलेक्ट्रॉन डॉट फार्मूला, जैसे ही उनको बॉन्ड्स में कन्वर्ट कर दिया तो ये क्या बन गया, इसका स्ट्रक्चर बन गया। अगर इसका कॉन्डेंस्ड फार्मूला बनाना है तो वो भी बना सकते हैं। कैसा दिखेगा कॉन्डेंस्ड फार्मूला, उस केस में हम ये रिंग को तो बना लेंगे, लेकिन जो हाइड्रोजन है उनको बस C H two H two लिख देंगे। मतलब हाइड्रोजन के साथ जो बॉन्ड्स बन रहे हैं उन सारे बॉन्ड्स को यहाँ पे बना के नहीं दिखाएंगे। तो इस तरीके से बन जाएगा कॉन्डेंस्ड फार्मूला, ठीक है। अब बात करते हैं बेंजीन की।
बेंजीन के बारे में जैसा कि मैंने पहले भी बताया है कि बेंजीन में क्या होता है कि आ, सिंगल और डबल बॉन्ड्स दोनों होते हैं और रिंग स्ट्रक्चर भी होता है। हालांकि बेंजीन के कई सारे लीनियर स्ट्रक्चर पहले प्रपोज किए गए थे, जैसे यहाँ पे आप देख रहे हो जहाँ पे छः छः carbon के कई सारे स्ट्रक्चर प्रपोज किए गए थे, कुछ ट्रिपल बॉन्ड वाले, कुछ डबल बॉन्ड वाले, कुछ डबल ट्रिपल बॉन्ड के कॉम्बिनेशन वाले, बट इनमें से कोई भी जो है इसका सही स्ट्रक्चर नहीं निकला because they did not satisfy the properties जो बेंजीन एग्जिबिट करता है। ठीक है, तो बेंजीन का सही स्ट्रक्चर कैसा था? कुछ ऐसा था, छः carbon वाला यहाँ पर भी एक रिंग है, ठीक है, लेकिन इस रिंग की खास बात यह है कि carbon carbon के बीच में, जैसे साइक्लोहेक्सेन में carbon carbon के बीच में हमेशा सिंगल बॉन्ड था, यहाँ पे ऑल्टरनेटली सिंगल और डबल बॉन्ड है। देखो एक सिंगल फिर double, single double, single double, ऐसा होता है बेंजीन का स्ट्रक्चर। तो क्या यहाँ हाइड्रोजन नहीं होगा? बिल्कुल होगा, क्योंकि देखो ना कोई भी carbon, किसी भी carbon को उठा लो, ये टोटल तीन बॉन्ड बना रहा है, यानी कि लेकिन carbon में कितने वैलेंस इलेक्ट्रॉन होते हैं? चार, यानी कि तीन वैलेंस इलेक्ट्रॉन को तो ये यूज कर रहा है। देखो एक इसके साथ, एक इसके साथ, एक इसके साथ, लेकिन जो चौथा वैलेंस इलेक्ट्रॉन है वो तो अभी भी इसके पास पड़ा है। सिमिलरली यहाँ पर भी तीन वैलेंस इलेक्ट्रॉन तो ये यूज कर रहा है, बट इसका चौथा वैलेंस इलेक्ट्रॉन यहाँ पड़ा है, इसका भी, इसका भी, इसका भी, इसका भी, राइट। तो ये जो एक एक वैलेंस इलेक्ट्रॉन है, ये सारे वैलेंस इलेक्ट्रॉन हाइड्रोजन के साथ बॉन्ड बनाते हैं। मतलब ये इलेक्ट्रॉन इधर एक हाइड्रोजन के साथ बॉन्ड बनाएगा, ये भी इधर एक हाइड्रोजन के साथ, सिमिलरली ये इधर एक हाइड्रोजन के साथ, ये इधर एक हाइड्रोजन के साथ, ये इधर हाइड्रोजन के साथ और ये इधर हाइड्रोजन के साथ। तो इसीलिए इसका मॉलिक्यूलर फॉर्मूला क्या हो जाएगा? सी सिक्स, छः carbon एटम है और छः हाइड्रोजन एटम है, इसीलिए बेंजीन का molecular formula is C six H six. ठीक है, बात समझ में आ गई। तो I think ये सारे डिस्कशन से आपको आइडिया लग गया होगा कि किस तरीके से हम Electron Dot स्ट्रक्चर्स बनाते हैं, किस तरीके से बेसिकली उन इन Hydrocarbons के हम स्ट्रक्चर्स बताते हैं या मॉलिक्यूलर फार्मूला या कंडेंस्ड फार्मूला हम बता पाते हैं। बच्चों अब हमने पहले ही देखा था कि carbon की ये स्पेशल प्रॉपर्टी है कि ये ना तो सिर्फ carbon के साथ बल्कि दूसरों के साथ भी बड़े मजे से बॉन्ड बनाता है। ठीक है, तो यहाँ शुरू हो रहा है हमारा एक बहुत इंपॉर्टेंट और बहुत इंटरेस्टिंग कॉन्सेप्ट, जहां पर हम देखेंगे कि किस तरीके से बॉन्डिंग होती है विथ अदर एटम्स, जैसे कि ऑक्सीजन हो गया, नाइट्रोजन हो गया, सल्फर हो गया, हैलोजन हो गया, इन सब के साथ carbon किस तरीके से बॉन्डिंग बनाता है। ठीक है, होता कुछ यूं है कि जब भी इस तरह का कोई एटम आता है और हमारे हाइड्रोकार्बन चेन में से किसी एक हाइड्रोजन को रिप्लेस करके उसकी जगह ले लेता है, फिर से समझो, ध्यान से समझो, let us suppose कि एक हैलोजन है, एक क्लोरीन का एटम है, वो आया, वो एक एग्जिस्टिंग हाइड्रोकार्बन चेन में से एक हाइड्रोजन को किक मार के हटाया और उसकी जगह ले लिया। तो इस तरह के एटम्स को हम कहते हैं हेटेरो एटम्स, याद रहेगा, हेटेरो एटम्स। ठीक है, अब कई बार ऐसा होता है कि हेटेरो एटम्स डायरेक्टली आते हैं, हाइड्रोजन को हटा के उनकी जगह ले लेते हैं।
कई बार ऐसा होता है कि हेटेरो एटम अकेले नहीं आते हैं, हेटेरो एटम खुद जो है वो एक ग्रुप का पार्ट होते हैं और वो ग्रुप आके इस चेन में जगह लेते हैं। तो उस तरह के ग्रुप को हम कहते हैं फंक्शनल ग्रुप। बहुत इंपॉर्टेंट है बच्चों functional groups, they are like super important. आगे चल के आप देखोगे एक एक फंक्शनल ग्रुप के हम पे हम एक एक चैप्टर पढ़ने वाले हैं क्लास इलेवन ट्वेल्थ में जाके, ठीक है। तो इसीलिए बेसिक कॉन्सेप्ट को अच्छे से समझो। फंक्शनल ग्रुप मतलब क्या है? एक ऐसा ग्रुप जिसके अंदर एक हेटेरो एटम होता है। हेटेरो एटम मतलब कोई बाहर का एटम जिसको ये इस कंपाउंड के अंदर घुसना है, ठीक है। ये ग्रुप जैसे ही हमारे हाइड्रोकार्बन चेन में एक हाइड्रोजन को रिप्लेस करके खुद आके बैठ जाता है, तो उससे क्या होता है कि हमारा जो कंपाउंड है ना, उस कंपाउंड की प्रॉपर्टीज भी चेंज हो जाती हैं based on the functional group, right. तो इससे इसी तरीके से बेसिकली फंक्शनल ग्रुप्स आते हैं और ये हमें नए नए कंपाउंड्स देते हैं। कुछ एग्जाम्पल्स देखते हैं। अभी अभी मैं हेटेरो एटम की बात कर रही थी, तो let us से अगर मैं क्लोरीन या ब्रोमीन जैसे हेटेरो एटम की बात करूं, विच हु आर हैलोजेंस, तो हम क्या देखते हैं कि ये लोग डायरेक्टली आते हैं और इसमें हाइड्रोजन को रिप्लेस करके उसकी जगह ले लेते हैं, जिससे हमें क्लोरो एल्केन, ब्रोमो एल्केन जैसे कंपाउंड्स मिलते हैं। दूसरी तरफ अगर मैं एक और हेटेरो एटम के एग्जाम्पल लूँ, जैसे कि ऑक्सीजन, ऑक्सीजन डायरेक्टली शायद नहीं आता है बट ऑक्सीजन फंक्शनल ग्रुप का पार्ट बन के आता है। जैसे मान लो अल्कोहल, अल्कोहल एक फंक्शनल ग्रुप है विच इज ओ एच, मतलब इस फंक्शनल ग्रुप के अंदर ऑक्सीजन है। जैसे एल्डिहाइड, एल्डिहाइड फंक्शनल ग्रुप है सी एच ओ, तो ऑक्सीजन इस पूरे ग्रुप का एक पार्ट है। जैसे ketone, C double bond O, again oxygen इस ग्रुप का पार्ट है। जैसे carboxylic acid C O O H, oxygen again इस ग्रुप का पार्ट है। समझो बात को, तो यहाँ पर हम क्या देख रहे हैं, ऑक्सीजन, क्लोरीन, ब्रोमीन, ये सब हेटेरो एटम्स हैं और ये जो पूरा का पूरा फंक्शनल ग्रुप जो है, जैसे कि aldehyde group, ketone group, carboxylic acid group, ये सब फंक्शनल ग्रुप्स हैं। तो फंक्शनल ग्रुप्स बेसिकली क्या है, फंक्शनल ग्रुप्स ऐसे ग्रुप्स हैं जिनके आ जाने से वो जो मेरा हाइड्रोकार्बन है उनको कुछ स्पेसिफिक प्रॉपर्टीज मिल जाती हैं। फॉर एग्जाम्पल, जिस तरीके से हमने पहले देखा था, एक एल्केन है, एक Alkenes है, एक Alkynes है, तो Alkanes के आपस में कुछ सिमिलैरिटी है, Alkenes के आपस में कुछ सिमिलैरिटीज हैं, Alkynes के आपस में कुछ सिमिलैरिटीज हैं, क्योंकि उन ये लोग आपस में सिमिलर इन स्ट्रक्चर हैं। सिमिलरली जितने अल्कोहल्स हैं उनकी प्रॉपर्टीज सिमिलर हैं, जितने एल्डिहाइड्स हैं उनकी प्रॉपर्टीज सिमिलर हैं, जितने कार्बोक्सिलिक एसिड्स हैं उनकी प्रॉपर्टीज सिमिलर है। तो आपको बात समझ में आ रही है? तो बेसिकली यहीं से शुरू होती है कार्बन की बॉन्डिंग विथ अदर्स। बाकी जो एलिमेंट्स हैं उनके साथ भी हम देख रहे हैं कि कार्बन किस तरीके से बॉन्ड बना रहा है। आगे चल के आप देखोगे एक पूरा पूरा यूनिट रहेगा ऑन एल्डिहाइड्स, जिसमें हम एल्डिहाइड के स्ट्रक्चर, उसके फिजिकल प्रॉपर्टीज, केमिकल प्रॉपर्टीज की बात करेंगे। एक पूरा पूरा चैप्टर रहेगा कार्बोक्सिलिक एसिड पे, पूरा पूरा चैप्टर अल्कोहल पे। तो समझ रहे हो कितना ज्यादा, कितनी सारी चीजें हैं सिर्फ ऑर्गेनिक केमिस्ट्री के अंदर।
राइट। तो यहाँ पर बच्चों हमने क्या सीखा, हेटेरो एटम्स क्या होते हैं और फंक्शनल ग्रुप्स क्या होते हैं। और यहीं पे शुरू होता है हमारा discussion on homologous series. Homologous series क्या होता है? एक ऐसा सीरीज जिसमें मतलब जो भी सीरीज ऑफ compounds हैं जिनमें सेम फंक्शनल ग्रुप है, वो पूरा का पूरा सीरीज बनाता है एक होमोलोगस सीरीज। मतलब एक होमोलोगस सीरीज में सेम फंक्शनल ग्रुप रहता है और सेम फंक्शनल ग्रुप रहने से क्या होता है, उनकी प्रॉपर्टीज काफ़ी सिमिलर होती हैं। इसी वजह से हमने उनको उस तरीके से ग्रुप किया हुआ है। जैसे मान लो अभी अभी मैंने एक फंक्शनल ग्रुप का एग्जाम्पल दिया था carboxylic acid, C O O H, right. अब कार्बोक्सिलिक एसिड को कंटेन करने वाले कई सारे compounds होंगे। जैसे एक carbon वाला कार्बोक्सिलिक एसिड है मिथेनोइक एसिड, दो carbon वाला कार्बोक्सिलिक एसिड है इथेनोइक एसिड, तीन carbon वाला प्रोपेनोइक एसिड, चार carbon वाला ब्यूटेनोइक एसिड, पांच वाला पेंटेनोइक एसिड। तो अब देखो ये सारे क्या हैं, ये बेसिकली हमारा स्ट्रेट चेन carbon था जिसमें से जैसे मीथेन था, मीथेन में से एक हाइड्रोजन को किक मार के हटा दिया गया है और उसकी जगह ले ली है किसने, C O O H functional group ने, कार्बोक्सिलिक एसिड फंक्शनल ग्रुप ने, और बन गया है मिथेनोइक एसिड। सिमिलरली पहले ईथेन था, ईथेन में से एक हाइड्रोजन को किक मार के हटा दिया गया है और उसकी जगह ले लिया है सी ओ ओ एच ग्रुप ने और बन गया है इथेनोइक एसिड। तो अब ये जो पूरा जो सीरीज आप देख रहे हो, this is a homologous series, और इस सीरीज के हर एक मेंबर को हम कहते हैं होमोलॉग्स, राइट। क्यों? क्योंकि ये सा-, इन सब की जो प्रॉपर्टीज है ना एग्जैक्टली सेम नहीं होगी। ऑब्वियसली मिथेनोइक एसिड और प्रोपेनोइक एसिड एग्जैक्टली सेम तो नहीं होगा, but they will share a lot of similar properties. क्यों? Because they all have the same functional group. बात समझ में आई? ठीक उसी तरीके से अगर हम बात करें अल्कोहल की, अल्कोहल का फंक्शनल ग्रुप क्या है, OH। अब देखो एक carbon वाला अल्कोहल इज मिथेनॉल, फिर इथेनॉल, प्रोपेनॉल, ब्यूटेनॉल, पेंटेनॉल। ये जो नेमिंग है ना, नेमिंग हम अलग से सीखेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे आप ये समझो कि अल्कोहल कंटेनिंग जितने ग्रुप्स हैं they again form a homologous series, ठीक है। सिमिलरली अगर हम बात करें हमारे Alkanes की, alkanes they are a homologous series, क्योंकि सारे के सारे एल्केन में सिंगल बॉन्ड होता है, सारे के सारे एल्केन जो है वो जनरल फार्मूला फॉलो करते हैं C N H two N plus two. Similarly alkynes, सारे के सारे Alkynes एक होमोलॉगस सीरीज है, ठीक है। बात समझ में आ गई होमोलॉगस सीरीज की, सुपर। तो प्यारे बच्चों चलो अब देखेंगे हम होमोलॉगस सीरीज के कैरेक्टरिस्टिक्स के बारे में। अभी अभी मैंने बताया जो सिमिलर दिखने वाली चीजें हैं उनको हम एक एक ग्रुप में डाल देते हैं and they form a homologous series. इनकी कैरेक्टरिस्टिक्स क्या है? They have the same functional group. ये बातें हम कर चुके हैं बट फिर से बता रही हूँ because homologous series is very very important for you to understand, ठीक है। मतलब एक होमोलॉगस सीरीज जो है, जैसे मान लो ये एल्केन है, ठीक है, तो इन Alkanes में फंक्शनल ग्रुप सबका सेम होगा, सब में वो सिंगल बॉन्ड रहेंगे, ठीक है। जैसे मान लो कि ये अल्कोहल है, मान लो क्या ये है ही अल्कोहल है ना, तो अल्कोहल में देखो सेम फंक्शनल ग्रुप है, OH ग्रुप, ठीक है। उसी तरीके से ये क्या है, ये कार्बोक्सिलिक एसिड्स हैं। अगेन कार्बोक्सिलिक एसिड की अगर हम बात करें तो सब में सेम फंक्शनल ग्रुप है which is C O O H। चाहे कितनी ही लंबी carbon की चेन हो जाए बट सब में देखो सेम फंक्शनल ग्रुप है, ठीक है। उसके बाद similar chemical formula, similar chemical properties, ये भी दो बहुत इंपॉर्टेंट बातें हैं। देखो अगर इन सबके केमिकल फॉर्मूले को आप देखो तो वो काफी सिमिलर है, C H three O H, C two H five O H, C three H seven O H, C four H nine O H. चूंकि सिमिलर फंक्शनल ग्रुप है इसी वजह से सिमिलर केमिकल फॉर्मूला है, चूंकि ऐसा है इसीलिए सिमिलर केमिकल प्रॉपर्टीज भी हैं, इनकी प्रॉपर्टीज भी काफी सिमिलर हैं। The successive compounds of the series differ by a C H two group. अगर आप देखोगे कोई भी दो कॉन्जिक्यूटिव मेंबर जो है इनके बीच का डिफरेंस सी एच टू ही होता है। मतलब जैसे मान लो मीथेन की बात करें, मीथेन क्या है सी एच फोर, इसमें अगर आप एक carbon और दो हाइड्रोजन जोड़ दो तो क्या हो जाएगा सी टू एच सिक्स। उसमें अगर आप इसमें अगर आप एक carbon और दो हाइड्रोजन जोड़ दो तो बन जाएगा सी थ्री एच एट। इसमें अगर आप एक carbon और दो हाइड्रोजन जोड़ दो तो बन जाएगा सी फोर एच टेन, राइट। तो इसका मतलब हुआ कि चाहे हम कोई से भी सीरीज देखें, अल्कोहल वाली, एसिड वाली, एल्डिहाइड वाली या कीटोन वाली, किसी भी दो मेंबर्स के बीच का जो डिफरेंस होगा वो एक carbon और दो हाइड्रोजन का ही डिफरेंस होगा, यानी कि एक सी एच टू ग्रुप का सिर्फ डिफरेंस होगा। And last but not the least, physical properties that show a gradual trend based on differences in their formulas. बहुत सारी फिजिकल प्रॉपर्टीज, बेसिकली ये एक एक ग्रुप के बारे में, जैसे कार्बोक्सिलिक एसिड का ऑल टुगेदर एक पूरा चैप्टर होगा, अल्कोहल का एक पूरा चैप्टर होगा, एल्डिहाइड का एक पूरा चैप्टर होगा इन योर इलेवेंथ एंड ट्वेल्थ। तब आप देखोगे कि सबकी जो केमिकल प्रॉपर्टीज है वो तो काफ़ी सिमिलर है ही, मतलब किस तरीके से ये दूसरों के साथ रिएक्ट करते हैं। जब हम इनके फिजिकल प्रॉपर्टीज की भी बात करेंगे तो आप देखोगे कि एक ट्रेंड फॉलो हो रहा है, चाहे हम सॉल्यूबिलिटी की बात करें, चाहे हम इनके डेंसिटीज़ की बात करें, मेल्टिंग पॉइंट, बॉइलिंग पॉइंट की बात करें, तो वहाँ पर भी हमें एक ट्रेंड देखने को मिलेगा। तो आप समझ ही रहे हो कि किस हद तक इनकी जो केमिकल प्रॉपर्टीज़ हैं, इनके जो स्ट्रक्चर्स हैं, ये सारी बातें डिपेंड करते हैं इनके फंक्शनल ग्रुप्स में, ठीक है। तो ये एक थी कहानी हमारी होमोलॉगस सीरीज की, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट थी as we start the basics of organic chemistry. तो चलो बच्चों, फाइनली हम पहुंच चुके हैं उस सेक्शन में जहां पर हम देखेंगे किस तरीके से करते हैं हम इन कंपाउंड्स का नामकरण। एग्जैक्टली जब घर में कोई छोटा बच्चा होता है तो उसकी नेमिंग सेरेमनी होती है, राइट। उसी तरीके से इन कंपाउंड्स की भी अब होने वाली है नेमिंग सेरेमनी, ठीक है। तो आप देखोगे कि इन सभी कंपाउंड्स के हम दो तरह के नेम्स की बात करेंगे। पहला आईयूपीएसी नेम, या फिर कई लोग इसे आईयूपैक नेम भी कहते हैं। दूसरा कॉमन नेम्स, ठीक है। तो जो ये आईयूपीएसी नेम होता है ना, that is like the formal name. जैसे किसी भी बच्चे का जो स्कूल का नाम होता है, मतलब बाहर का जो नाम होता है, जो अच्छा वाला नाम होता है जिसे पेरेंट्स सोच समझ के रखते हैं, है ना।
दूसरा एक कॉमन नेम, मतलब आपका निकनेम समझ लो, जैसे घर पे लोग छोटू, बंटू, बबली किसी भी नाम से बुला लेते हैं, राइट। तो वो हो गया आपका निकनेम, मतलब उस नाम को रखने के लिए लोग ज़्यादा दिमाग नहीं लगाते हैं, जो मुंह से निकला वही नाम पड़ गया उसका, राइट। तो इसी तरीके से हम देखेंगे कि बहुत सारे कंपाउंड्स ऐसे मिलेंगे जिनका एक कॉमन नेम होता है और उनका एक आईयूपीएसी नेम भी होता है। बहुत सारे कंपाउंड्स ऐसे मिलेंगे जिनका सिर्फ आईयूपीएसी नेम होता है, ठीक है। अब ये आईयूपीएसी है क्या? So IUPAC stands for International Union of Pure and Applied Chemistry. ये एग्जिस्टेंस में आया इन 1958, तो इसीलिए ये आईयूपीएसी नेमिंग का जो पूरा जो सिस्टम है ये 1958 के बाद से आया। लेकिन कॉमन नेम्स तो पहले से ही था, क्योंकि कॉमन नेम्स के लिए तो कोई रूल्स चाहिए नहीं, जिसकी जो मन में आए उस कंपाउंड को वो वो नाम रख सकता है, है ना। तो अब देखो आईयूपीएसी नेम और कॉमन नेम में फ़र्क क्या है। आईयूपीएसी नेम जो हम रखते हैं किसी भी कंपाउंड का, that is based on a set of rules. कुछ रूल्स हमें दिए गए हैं, उन रूल्स को फॉलो करते हुए हम उस कंपाउंड को नेम करते हैं। कॉमन नेम में ऐसा कुछ भी नहीं है, जो मन किया, चिंटू मन किया तो चिंटू, पिंटू मन किया तो पिंटू। सो अब चिंटू पिंटू तो नहीं रखेंगे, Organic compounds है तो इनके नाम उसी हिसाब से रखे गए थे। आ, दूसरा, जैसे कि मैंने बताया 1958 के बाद से आईयूपीएसी का कल्चर आया, मतलब आईयूपीएसी का सिस्टम आया रादर, बट कॉमन नेम्स तो उसके पहले से ही चल रहे हैं। आईयूपीएसी नेम जो है it exists for all hydrocarbon, सभी Hydrocarbons के आईयूपीएसी नेम होते हैं, क्योंकि ये तो एक रूल के हिसाब से नाम रखा जाता है, तो आप कोई सा भी स्ट्रक्चर बना दो उसका आईयूपीएसी नेमिंग पॉसिबल है। But that is not true with common names. Common name सिर्फ उन्हीं फेमस कंपाउंड्स के लिए रखे गए थे जो डे टू डे लाइफ में ज़्यादा काम आते थे। अब एक एग्जाम्पल देखते हैं। Let us suppose हमारे पास ये फॉर्मूला दिया हुआ है एच सी एच ओ, इसका जो आईयूपीएसी नेम है that is methanal, लेकिन इसका जो कॉमन नेम है that is formaldehyde. तो basically this is an aldehyde जिसका कॉमन नेम है फॉर्मेल्डिहाइड और इसका आईयूपीएसी नेम है मीथेनल। अब देखो मीथेनल और फॉर्मेल्डिहाइड कुछ मैच ही नहीं है। जैसे कि मैंने बताया था, ज़रूरी नहीं होता है कि आपका स्कूल का नाम और निकनेम जो है ना वो मैचिंग हो, बहुत बार ऐसा नहीं होता है, राइट। तो अभी फिलहाल बच्चों हमारा फोकस रहेगा आईयूपीएसी नॉमेनक्लेचर पे, क्योंकि that is based on a set of rules. तो हम उन रूल्स को सीखेंगे, समझेंगे और उसके बाद काफ़ी सारे कंपाउंड्स को खुद से नेम करके प्रैक्टिस करेंगे। तो बच्चों जैसे ही हम नॉमेनक्लेचर या नामकरण की बात करते हैं तो हम शुरुआत करते हैं एकदम बेसिक से, यानी कि एकदम सिंपल सिंपल कंपाउंड्स देखेंगे और उनका नामकरण करेंगे, ठीक है। तो आपको सबसे पहले फोकस करना होगा on the number of carbon atoms, मतलब उस वाले चेन में या उस वाले स्ट्रक्चर में carbon एटम्स कितने हैं, क्योंकि कितने carbon एटम्स हैं उसके बेसिस पर हम यूज करते हैं एक कीवर्ड। जैसे अगर एक carbon एटम है तो मिथ, दो है तो इथ, तीन है तो प्रॉप, चार है तो ब्यूट, पांच है तो पेंट, छः है तो हेक्स, सेवन है तो हेप्ट, एट है तो ऑक्ट, नाइन है तो नॉन और टेन है तो डेक।
ठीक है, ये आपको पता रहना है। ठीक है, अब देखो अगर उसमें सारे के सारे सिर्फ सिंगल बॉन्ड्स इन्वॉल्व हैं तो फिर हम कौन सा कीवर्ड लगाते हैं, ए एन ई, एन। ठीक है, अगर उसमें डबल बॉन्ड है तो हम लगाते हैं ई एन ई, ईन। और अगर उसमें ट्रिपल बॉन्ड है तो हम लगाते हैं वाई एन ई, आइन। ठीक है, एग्जाम्पल लेते हैं। Let us suppose अगर हमारे पास दो carbon वाला सिर्फ सिंगल बॉन्ड वाला कोई कंपाउंड है, ठीक है, मतलब लेट से इधर C H three single bond C H three, इस तरह का कोई कंपाउंड है। इसका नेम कैसे करोगे, इसमें दो carbon है यानी कि इथ, दो carbon का कीवर्ड क्या होता है, इथ। इसमें सिर्फ सिंगल बॉन्ड्स हैं तो इसीलिए एन, तो इसका नाम हो जाएगा ईथेन। ऐसे होती है नेमिंग। ठीक है, अब मान लो कि हमारे पास लेट्स से चार carbon वाला एक कंपाउंड है इस तरीके का। अब इस carbon में देखो इसका स्ट्रक्चर, कॉन्डेंस्ड फार्मूला लिखने का आसान तरीका, ये carbon है, इसने तीन बॉन्ड बना लिया है, एक carbon चार बॉन्ड बना सकता है, यानी कि चौथा बॉन्ड हाइड्रोजन से बनाएगा, तो एक हाइड्रोजन लिख दिया। ये वाले carbon को देखो एक दो तीन चार, चारों बॉन्ड बना चुका है, तो अब ये हाइड्रोजन के साथ कोई बॉन्ड नहीं बनाएगा। ये carbon को देखो दो बॉन्ड बनाया है तो मतलब दो हाइड्रोजन के साथ और बॉन्ड बना सकता है। लास्ट वाला एक ही बॉन्ड बनाया है तो ये तीन हाइड्रोजन के साथ बॉन्ड बना सकता है। ठीक है, अब देखो इसका नामकरण कैसे करोगे, इसमें कितने carbon है, एक दो तीन चार, चार carbon है। चार carbon के लिए हम कौन सा कीवर्ड यूज करते हैं, ब्यूट, तो इसमें यूज कर लिया हमने ब्यूट। अब यहाँ पे है ट्रिपल बॉन्ड, ट्रिपल बॉन्ड के लिए हम यूज करते हैं आइन, तो यानी कि ये हो जाएगा ब्यूटाइन। अब देखो यहाँ पे भी ना अलग तरीके की नेमिंग होती है। अगर मान लो ट्रिपल बॉन्ड यहाँ है, ट्रिपल बॉन्ड अगर बीच में होता तो नाम चेंज हो जाता, बिल्कुल चेंज हो जाता, क्योंकि जैसे ही आप ट्रिपल बॉन्ड की प्लेसमेंट चेंज कर दोगे आपका ओवरऑल कंपाउंड एक अलग कंपाउंड हो जाएगा। स्ट्रक्चर जैसे ही चेंज हो गया उसकी प्रॉपर्टीज भी चेंज हो जाएगी, है कि नहीं। तो खैर वो सारी बातें हम धीरे धीरे करेंगे, अभी के लिए एकदम बेसिक से शुरू करते हैं। पहले तो आपको पता होना चाहिए ane, ene, yne, single, double और ट्रिपल बॉन्ड के लिए, और carbon के नंबर ऑफ एटम्स के लिए मिथ, इथ, प्रॉप, ब्यूट वगैरह, तो ये आपको पता होना मस्ट है। तो चलो बच्चों अब सिचुएशन को बनाते हैं थोड़ा सा कॉम्प्लेक्स, थोड़ा सा ही बनाएंगे कॉम्प्लेक्स, नॉट टू वरी। अब मान लो कि आपके पास ये स्ट्रक्चर दिया हुआ है और मैं अगर पूछूं कि इसका आईयूपीएसी नेम क्या होगा तो आप क्या बताओगे। जैसे आप इसको देखोगे, आप पहले एक तो काउंट करोगे कि कितने carbon है, फिर आप देखोगे कि इसमें पांच carbon है। जैसे ही पांच carbon, पांच मतलब पेंट, और इसमें तो सारे सिंगल बॉन्ड दिख रहे हैं तो एन, इसका मतलब ये पेंटेन है। अगर ऐसी बात है तो इसका तो यही मतलब हुआ कि पांच carbon वाले और सारे सिंगल बॉन्ड वाले चाहे किसी भी अरेंजमेंट में वो carbon अरेंज्ड हो उन सब के नाम पेंटेन हो जाएंगे। तो इसका मतलब ये भी पेंटेन है, ये भी पेंटेन है और ये भी पेंटेन है। बट क्या ऐसा सच में है? क्योंकि जैसे ही हम फिजिकल अरेंजमेंट को चेंज कर देते हैं तो उनकी प्रॉपर्टीज भी तो बदल जाती हैं। इसका मतलब ये जो तीनों चीज़ें हमें यहाँ पे स्क्रीन पे दिख रही है, ये तीनों चीज़ें एग्जैक्टली सेम चीज़ नहीं है, तो ऑब्वियसली फिर इनके तो नाम भी अलग होने चाहिए, है कि नहीं? तो जब भी हमारे सामने इस तरह के ब्रांच्ड चेन्स आते हैं, मतलब जिन चेन्स में ब्रांचिंग होती है, तो हमें कुछ सेट ऑफ रूल्स फॉलो करने पड़ते हैं उनके आईयूपीएसी नेमिंग के लिए। तो चलो अब उन्हीं सेट ऑफ रूल्स को देखेंगे और करेंगे कुछ प्रैक्टिस। तो बच्चों जैसा कि मैंने बताया कि अब सिचुएशन होने वाला है थोड़ा सा टेढ़ा, यानी कि अब सीधा सीधा लंबा लंबा सिंपल चेन्स की बजाय हमारे सामने आने वाले हैं ब्रांच्ड चेन्स। मतलब carbon की चेन किसी carbon से इधर से एक ब्रांच, किसी carbon से इधर से एक ब्रांच, किसी carbon से इधर से एक ब्रांच। तो जैसे पेड़ के बहुत सारे ब्रांचेस होते हैं उसी तरह से carbon चेन के बहुत सारे ब्रांचेस निकल आएंगे और तब आप नेमिंग कैसे करोगे? तो उसके लिए हम कुछ सेट ऑफ रूल्स फॉलो करते हैं, वही रूल्स को अभी हम सीखेंगे और समझेंगे। ठीक है, पहला rule, longest carbon chain in the molecule to be identified, बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है। जैसे यहाँ पर आप एक स्ट्रक्चर देख रहे हो, एक कंपाउंड देख रहे हो, यहाँ पे एक दो तीन चार carbon हमें दिख रहे हैं, करेक्ट? I am sure आपको भी दिख रहे होंगे ये चार carbon. अब आपको क्या पता है बेसिक्स के हिसाब से चार carbon मतलब ब्यूट, बट ऐसे नेमिंग नहीं करनी है क्योंकि ये ब्रांच्ड चेन है। तो हमें यहाँ पर जो लॉन्गेस्ट carbon चेन है, मतलब लॉन्गेस्ट स्ट्रेट चेन जो है उसको आइडेंटिफाई करना है। अब आप देखो स्ट्रेट चेन या तो वन टू थ्री ये carbon का स्ट्रेट चेन हो सकता है, या फिर वन टू थ्री ये एक स्ट्रेट चेन हो सकता है, मतलब जहां पे बीच में से कहीं पे ब्रांच नहीं निकल रहा है, या फिर वन टू थ्री, मतलब इन एनी केस जो मेरा लॉन्गेस्ट चेन है वो तीन carbon का ही लॉन्गेस्ट चेन है। ठीक है, अब जब आप ये लॉन्गेस्ट चेन को आइडेंटिफाई करोगे तो आपको ध्यान रखना है कि अगर वहां पे कोई भी मल्टीपल बॉन्ड एग्जिस्ट करता है, जैसे डबल बॉन्ड एग्जिस्ट करता है या ट्रिपल बॉन्ड एग्जिस्ट करता है या फिर कोई फंक्शनल ग्रुप एग्जिस्ट करता है, तो वो उस चेन का पार्ट ज़रूर होना चाहिए। मतलब जिसको भी आप लॉन्गेस्ट चेन ले रहे हो ना, उसी लॉन्गेस्ट चेन के अंदर आपका डबल बॉन्ड, ट्रिपल बॉन्ड या फंक्शनल ग्रुप भी आना चाहिए। ठीक, ये हमारा पहला पॉइंट। दूसरा, अब ये जो लॉन्गेस्ट चेन की आप नंबरिंग करोगे, मान लो कि मैंने बोला मेरा लॉन्गेस्ट चेन वन टू थ्री ये वाले carbon का है। अब नंबरिंग मैं वन टू थ्री भी कर सकती हूँ और वन टू थ्री भी कर सकती हूँ, इधर से वन टू थ्री भी कर सकती हूँ, इधर से वन टू थ्री भी कर सकती हूँ। तो नंबरिंग कैसे करूंगी? Such that the branched carbon atoms get the lowest possible number. मतलब यहाँ पे ब्रांच्ड carbon एटम कौन सा है, ये वाला, यहाँ से ब्रांच निकल रही है, राइट। तो अगर मैं इसे वन टू थ्री ऐसे नंबरिंग करूं तो दो नंबर वाले carbon पे क्या है, ब्रांच है, ब्रांच्ड carbon है, राइट। तो अब मैं इधर से करूं तब भी ब्रांच वाला carbon को नंबर टू मिलेगा, अगर मैं इस साइड से करूं तब भी उसे टू ही मिलेगा। बट कुछ ऐसे सिनेरियोज हो सकते हैं जब एक तरफ से आप नंबरिंग करो। फॉर एग्जाम्पल अगर आपके पास कोई इस तरह का चेन होता, ठीक है, जहां पे यहां से आपकी ब्रांच निकल रही होती, ठीक है, तो इस केस में अगर आप वन टू थ्री फोर फाइव ऐसे नंबरिंग करो तो नंबर टू वाले carbon पे आपकी ब्रांच है। लेकिन अगर आप वन टू थ्री फोर फाइव ऐसे नंबरिंग करो तो नंबर फोर वाले carbon पे आपकी ब्रांच है। तो हमारे लिए सही कौन सा है? तो बच्चों हमारे लिए सही ये वन टू थ्री फोर फाइव वाला है, क्योंकि उस केस में जो ब्रांच वाला carbon है उसको मिनिमम नंबर मिल रहा है, उसको नंबर टू मिल रहा है। तो अब नंबरिंग का कॉन्सेप्ट समझ में आ गया, ग्रेट। अब आगे चलते हैं। If the two substituents are found in equivalent positions, the lower number is given to the one coming first in the alphabetical listing. ठीक है, एक एक करके एग्जाम्पल लेते हुए समझते चलेंगे। तो इस पॉइंट पर आने से पहले, थर्ड नंबर वाले पॉइंट पर आने से पहले हम देखते हैं कि ये जो हमने नंबरिंग की, इस नंबरिंग के हिसाब से इस कंपाउंड का नाम क्या होना चाहिए। इसका क्या नाम होना चाहिए? लॉन्गेस्ट चेन क्या है? तीन carbon. लॉन्गेस्ट चेन है तीन carbon. तीन carbon के लिए हमारा कीवर्ड होता है प्रॉप। सारे सिंगल बॉन्ड्स हैं तो उसके लिए हम यूज करते हैं एन। बट उसके पहले बताना पड़ेगा कि यहाँ सब्सटीट्यूएंट या फिर ब्रांच क्या है। दो नंबर carbon पे कौन सा ग्रुप लगा हुआ है? एक carbon वाला ग्रुप, यानी कि ये क्या है? ये मिथाइल ग्रुप है। तो यहाँ पे आप लिख दोगे। और ये कौन से carbon पे है? टू। तो टू डैश मिथाइल प्रोपेन, ये इसका नाम हो जाएगा। बात को समझो अच्छे से। टू मिथाइल, पहले हम क्या कहेंगे, ये हमारा सब्सटीट्यूएंट है कि क्या इसके साथ जुड़ा हुआ है। तो टू मिथाइल किस पोजीशन पे जुड़ा हुआ है? टू। तो टू के बगल में एक छोटा सा हाइफन देंगे, फिर डालेंगे उस ग्रुप का नाम जो जुड़ा हुआ है, जो यहाँ पे मिथाइल है। उसके बाद जो हमारा स्ट्रेट चेन है, जो कि तीन carbon का चेन है विथ ऑल सिंगल बॉन्ड्स, इसीलिए प्रोपेन। तो इसका नाम हो जाएगा टू मिथाइल प्रोपेन। क्लियर हो गया? सुपर्ब। चलो अब आगे बढ़ते हैं और चलते हैं पॉइंट नंबर थ्री में। यहाँ बात हो रही है कि अगर ऐसा हो कि हमारे पास ये जो ब्रांच है ना, या फिर जो सब्सटीट्यूएंट है वो एक ना हो के एक से ज्यादा हो। फॉर एग्जाम्पल जैसे मान लो कि हमारे पास कोई एक इस तरीके का स्ट्रक्चर है, ठीक है, जहाँ पे ये तीन carbon वाला चेन है और ये दूसरे carbon पे इधर भी एक मिथाइल ग्रुप है और इधर भी एक मिथाइल ग्रुप है, ठीक है, एक ऐसा सिचुएशन है। तो यहाँ पर इसकी नेमिंग कैसे हो जाएगी? लेट अस से ये मेरा लॉन्गेस्ट चेन है, मैंने अज्यूम किया, तो दो नंबर पोजीशन पे हमारे पास दो मिथाइल ग्रुप है, ठीक है। तो जब दो मिथाइल ग्रुप है तो उसे हम टू मिथाइल तो नहीं कह सकते, उसको डिफरेंशिएट करना पड़ेगा, राइट, कि एक मिथाइल ग्रुप है और कभी दो मिथाइल ग्रुप है, तो वहाँ पर हम यूज करते हैं प्रीफिक्स, जैसे कि डाई, ट्राई जैसे प्रीफिक्स हम यूज करते हैं। तो इसका नाम क्या हो जाएगा, टू कॉमा टू, यानी कि ये जो दोनों सब्सटीट्यूएंट्स हैं, जो दोनों मिथाइल ग्रुप हैं, इन दोनों का पोजीशन कौन सा वाला carbon है, दो नंबर वाला carbon है, इसीलिए टू को दो बार लिखा है, टू कॉमा टू हाइफन देके डाई मिथाइल। डाई क्यों लिखा है, क्योंकि दो मिथाइल ग्रुप है, तो ये हो जाएगा टू कॉमा टू डाई मिथाइल। अब जो मेरा लॉन्गेस्ट चेन है, लॉन्गेस्ट चेन कितने carbon का है, तीन carbon का है, तो उसके लिए प्रॉप, सारे सिंगल बॉन्ड्स हैं तो उसके लिए एन, तो ये हो गया टू टू डाई मिथाइल प्रोपेन। बात समझ में आ गई? देखो एक बार में सुनने में लगेगा कि बाप रे कितने सारे रूल्स हैं, और हैं भी बहुत सारे रूल्स हैं, बट अगर आप हर एक रूल को अच्छे से समझ लोगे ना तो उसके बाद nomenclature is super interesting and super fun, ठीक है। तो यहाँ पे आपको ये समझ में आया कि बहुत बार क्या होता है कि एक ही carbon पे दो सब्सटीट्यूएंट्स जुड़े होते हैं। अगर दोनों सेम सब्सटीट्यूएंट है, जैसे कि यहाँ पे दोनों मिथाइल ग्रुप है, तो आप उसके पहले, उस मिथाइल के पहले आप डाई, ट्राई जैसे प्रीफिक्स यूज करोगे, और चूँकि दो मिथाइल ग्रुप है तो दोनों का पोजीशन आप बताओगे अच्छे से, जैसे टू कॉमा टू डाई मिथाइल ऐसे लिखोगे, ठीक है। अब कई बार क्या होता है कि दो अलग-अलग, जरूरी नहीं है कि दोनों मिथाइल हो, एक मिथाइल ग्रुप अटैच्ड है, एक इथाइल ग्रुप अटैच्ड है, तो वहाँ पे हम क्या करेंगे? तो अगर कभी ऐसी सिचुएशन आती है जहाँ पर एक जगह पे एक मिथाइल ग्रुप है तो दूसरे जगह पे एक इथाइल ग्रुप है, तो उस केस में जब हम लिखते हैं इसको तो हम अल्फाबेटिकल ऑर्डर में लिखते हैं। मतलब उस केस में शायद हम कुछ इस तरीके से लिखेंगे, two ethyl three methyl, assuming मैं ये स्ट्रक्चर बना नहीं रही हूँ, मैं बता रही हूँ, तो इस तरीके से लिखेंगे। कहीं किसी एक पोजीशन पे लेट्स से दो नंबर वाले carbon पे इथाइल ग्रुप है और तीन नंबर carbon पे मिथाइल ग्रुप है, तो इसे जब हम लिखेंगे तो चूँकि इथाइल का ई अल्फाबेटिकली मिथाइल के मी से पहले आता है, मिथाइल के एम से पहले आता है, तो इसलिए हम इथाइल को पहले लिखेंगे, उसके बाद मिथाइल को लिखेंगे, ठीक है, ओके। अब चलते हैं अगले वाले में। If there are different types of alkyl group, then their names are written in alphabetical order. Prefix, di, tri, etc. are not considered for ordering. अब जैसे इथाइल मान लो दो इथाइल ग्रुप है, तो डाई इथाइल है, एक तरफ मिथाइल है, तो डाई का डी कंसिडर नहीं होगा, इथाइल का ई ही कंसिडर होगा। जब भी हम अल्फाबेटिकल ऑर्डर की बात करेंगे तो इथाइल का ई, मिथाइल का एम, प्रोपाइल का पी, वही कंसिडर होगा, उसके आगे डाई ट्राई का अल्फाबेट कंसिडर नहीं होगा, ठीक है। And finally, last but not the least, if the alkyl substituent is further branched, then it is named as substituted alkyl group. तो इसका मतलब है कि ये जो हमारा सब्सटीट्यूएंट है अगर वो फर्दर ब्रांच्ड है तो क्या करेंगे?
हालांकि वो थोड़ा सा कॉम्प्लेक्स हो जाएगा, तो शायद उतने कॉम्प्लेक्स नॉमेनक्लेचर आपको इस लेवल पे नहीं आएंगे, बट येस जब आप इलेवेंथ में जाओगे तो वहां पर हम वो वाले कॉम्प्लेक्स नॉमेनक्लेचर भी करेंगे। तो अभी के लिए बच्चों अगर मैं इस पूरे पूरे अभी तक हमने जो भी रूल्स डिस्कस किए इसका समरी बनाऊं, तो अभी के लिए आपको क्या करना है, जब भी आपके पास कोई भी स्ट्रक्चर दिया हुआ है सबसे पहले क्या करोगे, लॉन्गेस्ट चेन फाइंड करोगे, फिर उसकी नंबरिंग करोगे इन सच अ वे कि जो भी आपका सब्सटीट्यूएंट्स है उसको लोएस्ट नंबर मिल रहा है। उसके बाद फाइंड आउट करोगे कौन से पोजीशन carbon पे कौन सा सब्सटीट्यूएंट अटैच्ड है, उसको पहले लिखोगे और उसके बाद जो आपका स्ट्रेट चेन है उसका नेमिंग करोगे। ठीक है, एक और लास्ट एग्जाम्पल देख लेते हैं। बहुत ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड मैं दूंगी भी नहीं ताकि आप पूरा डिमोटिवेट हो जाओ। शुरुआत कर रहे हैं तो आसान आसान चीज़ों से शुरुआत करेंगे। ये स्ट्रक्चर है, इसका कैसे नेमिंग करोगे। अब देखो इसमें लॉन्गेस्ट चेन फाइंड करो, एक दो तीन चार, एक दो तीन चार, एक दो तीन चार, कैसे भी चली जाऊं लॉन्गेस्ट चेन चार carbon का बन रहा है। तो let us से वन टू थ्री फोर ऐसे नंबरिंग किया, क्योंकि फिर जो मेरे सब्सटीट्यूएंट्स हैं वो दो नंबर वाले carbon पे आ रहे हैं। अगर इधर से कर दूंगी तो वो तीन नंबर वाले carbon पे आ जाएंगे, है ना। तो इसका नाम क्या हो जाएगा, दो नंबर वाले पोजीशन में दो मिथाइल ग्रुप है, तो two comma two di methyl, और ये चार carbon वाला चेन है यानी कि ब्यूटेन। ब्यूटेन क्योंकि इसमें सारे के सारे सिंगल बॉन्ड है। ठीक है, तो इस तरीके से करेंगे हम नेमिंग। भाई रूल्स तो हमने सारे सीख लिए, तो चलो कुछ दो तीन एग्जांपल्स कर लेते हैं तो थोड़ा कॉन्फिडेंस आ जाएगा कि रूल्स को यूज करके नेमिंग करते कैसे हैं, है ना। तो यहाँ पे देखते हैं हम पहला एग्जाम्पल। तो सबसे पहले carbon के चेन पे फोकस करेंगे। एक दो तीन चार, चार carbon वाला स्ट्रेट चेन दिख रहा है, तो इसकी नंबरिंग किधर से करें, ट्रिपल बॉन्ड दिख रहा है, तो यानी कि नंबरिंग इधर से अगर हम करते हैं तो मेरे ट्रिपल बॉन्ड को लोएस्ट नंबर मिलेगा, क्योंकि अगर मैं इस carbon से कर दूंगी तो तीन नंबर वाले carbon पे ट्रिपल बॉन्ड आएगा, है ना। तो भाई चलो नंबरिंग का काम भी खत्म हो गया। अब इसके बाद कुछ खास बचा नहीं, क्योंकि यहाँ पर कोई सब्सटीट्यूएंट है नहीं। देखो ये एक स्ट्रेट चेन है, है ना। चार carbon के लिए हम कौन सा वर्ड यूज करते हैं, ब्यूट। ठीक है, ट्रिपल बॉन्ड के लिए यूज करते हैं आइन, लेकिन अब ट्रिपल बॉन्ड की पोजीशन बतानी भी जरूरी है। पहले वाले carbon पे ही ट्रिपल बॉन्ड है, तो but hyphen one hyphen yne. जब वन आइन होता है तो उसे हम ब्यूटाइन भी लिख सकते हैं, बिल्कुल लिख सकते हैं। अब देखते हैं हम लोग दूसरा एग्जाम्पल। यहाँ पे carbon कहाँ कहाँ है, यहाँ पे एक दो तीन चार carbon है, इधर एक carbon है, इधर एक carbon है, तो साफ साफ दिख रहा है कि ये एक ब्रांच्ड चेन है। ठीक है, तो स्ट्रेट चेन पहले फाइंड करते हैं कौन सा लॉन्गेस्ट चेन होगा। अब देखो अगर ऐसे इस carbon को लोगे तो एक दो तीन carbon का चेन है, ये चेन को लोगे तो एक दो तीन चार carbon का चेन है, तो लॉन्गेस्ट चेन लेना है तो चार carbon का चेन लेंगे। नंबरिंग कैसे करेंगे, ऐसे करेंगे कि डबल बॉन्ड को मिनिमम लोवेस्ट नंबर मिले, इसीलिए इधर से करेंगे वन टू थ्री फोर, क्योंकि उस केस में double bond one number carbon पे आ रहा है। ठीक है, अब देखो यहाँ सब्सटीट्यूएंट क्या क्या है। तीन नंबर carbon पे इधर एक मिथाइल ग्रुप है, तीन नंबर carbon पे इधर भी एक मिथाइल ग्रुप है।
ठीक है, तो इसका नेम क्या हो जाएगा? सबसे पहले substituent three comma three hyphen di methyl, di use करेंगे क्योंकि दो मिथाइल ग्रुप है। अब नेम करेंगे हमारे स्ट्रेट चेन का, जो ही है चार carbon वाला चेन, तो हम यूज करेंगे ब्यूट, और इसमें डबल बॉन्ड है यानी कि इन एक नंबर पोजीशन पे, तो ब्यूट हाइफन वन हाइफन इन, तो इसका नाम हो जाएगा three three di methyl but one ene या फिर three three di methyl butene. अब चलते हैं हम तीसरे वाले स्ट्रक्चर की तरफ, जहां पर कितने carbon हैं? एक दो तीन चार पाँच, पांच carbon है, लेकिन पांचों स्ट्रेट चेन में नहीं है। Straight chain one two three four, चार carbon का चेन, नंबरिंग इधर से ही करेंगे क्योंकि ये जो सब्सटीट्यूएंट है ये दो नंबर पे आ रहा है, अगर उधर से करोगे तो ये तीन नंबर पे आएगा जो हमें चलेगा नहीं। तो इसकी नेमिंग कैसे करोगे? दो नंबर पोजीशन पे एक मिथाइल ग्रुप है तो टू हाइफन मिथाइल। अब स्ट्रेट चेन कितने carbon का है? चार carbon का, यानी कि ब्यूट, सारे सिंगल बॉन्ड इसीलिए एन, तो ये हो जाएगा टू मिथाइल ब्यूटेन। तो बच्चों अभी तक नॉमेनक्लेचर हमने क्या क्या देखा, एकदम बेसिक वाले नॉमेनक्लेचर के रूल्स देखे और ब्रांच्ड चेन के रूल्स देखे। अब चीज़ों को बनाएंगे एक लेवल और कॉम्प्लिकेटेड, ठीक है। अब घबराने की बात नहीं है, जैसे कि मैंने बोला टेंथ के लेवल पे आपको बहुत कॉम्प्लेक्स नॉमेनक्लेचर एनीवेज नहीं आएगा, बट यहाँ पर हम सीखेंगे फंक्शनल ग्रुप के रूल्स। हमने क्या देखा था कि ये जो अलग-अलग कंपाउंड्स बनते हैं इनमें फंक्शनल ग्रुप्स जुड़ जाते हैं, तो यानी कि अलग-अलग फंक्शनल ग्रुप का भी एक अलग-अलग तरीका होना चाहिए नेमिंग का। जैसे अगर अल्कोहल है तो उसकी नेमिंग एक ढंग से होनी चाहिए, अगर एल्डिहाइड है तो उसकी नेमिंग अलग ढंग से होनी चाहिए, अगर एसिड है तो उसकी नेमिंग अलग ढंग से होनी चाहिए, है कि नहीं? तो वही रूल्स अब हम डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर भी हमारा जो सिस्टम रहेगा, जो तरीका रहेगा वो सिमिलर रहेगा, जहां पर लॉन्गेस्ट चेन ऑफ carbon जो है उसको हम आइडेंटिफाई करेंगे और उसको हम नंबर करेंगे in such a way that the functional group is attached to the carbon possessing lowest possible number. जैसे पहले मैंने बताया था ना कि डबल बॉन्ड या ट्रिपल बॉन्ड को लोएस्ट नंबर मिलना चाहिए, उसी तरीके से आप जब नंबरिंग करोगे तो फंक्शनल ग्रुप को लोएस्ट नंबर मिलना चाहिए। ऐसा ध्यान में रखते हुए आप carbon चेन की नंबरिंग करोगे। ये आपका पहला रूल है। दूसरा रूल है, इस तरह के कंपाउंड्स में अब आपको दो सफिक्स मिलेंगे। पहले जो सफिक्स मतलब जिस कीवर्ड को हम लास्ट में डालते हैं, पहले जैसे अगर सिंगल बॉन्ड वाले कंपाउंड थे तो लास्ट में एन डाल दिया, अगर डबल बॉन्ड वाले हैं तो ईन डाल दिया, अगर ट्रिपल बॉन्ड वाले हैं तो आइन डाल दिया, राइट। तो उसको हम सफिक्स कहते थे क्योंकि वहां पे एक ही सफिक्स होता था। अब जब फंक्शनल ग्रुप्स भी होगा तो यहाँ पे दो सफिक्स होंगे, एक प्राइमरी सफिक्स, एक सेकेंडरी सफिक्स। प्राइमरी सफिक्स क्या होगा? प्राइमरी सफिक्स वो होगा जो carbon carbon मल्टीपल बॉन्ड के बारे में बताता है, यानी कि एन, ईन, आइन, ये सब क्या है, ये सब हमारा प्राइमरी सफिक्स है। सेकेंडरी सफिक्स क्या है, जो हमें बताएगा कि कौन सा फंक्शनल ग्रुप वहां प्रेजेंट है।
ठीक है, यानी कि सेकेंडरी सफिक्स हमें फंक्शनल ग्रुप के बारे में बताएगा। ठीक है, एग्जाम्पल लेंगे, ये वाले कंपाउंड को देखो, C H three C H two O H, ठीक है, बड़े ध्यान से देखना, C H three C H two O H, ठीक है। हमारे रूल के हिसाब से हम carbon का लॉन्गेस्ट चेन लेंगे, दो carbon का चेन है यहाँ पे, नंबरिंग आप वन टू करोगे या वन टू करोगे? ऑब्वियसली हम नंबरिंग वन टू करेंगे, क्योंकि तब मिनिमम नंबर वाला carbon के साथ जिसमें फंक्शनल ग्रुप अटैच्ड है उसको लोवेस्ट नंबर मिल पा रहा है। ठीक है, अब ये दो carbon वाला है, दो carbon के लिए इथ, इसमें डबल बॉन्ड दिख रहा है, नहीं दिख रहा है, यानी कि ईथेन। अब देखो आप सोचोगे कि मैम आपने ए एन ई नहीं लिखा, एक कारण से नहीं लिखा क्योंकि यहाँ पर जो है ना ये एन मेरा प्राइमरी सफिक्स है, सेकेंडरी सफिक्स क्या है यहाँ पे, ये क्या है, ये अल्कोहल का फंक्शनल ग्रुप है, राइट। और अल्कोहल के लिए जो हम सफिक्स यूज करते हैं that is O L all, ये कीवर्ड हम यूज करते हैं, तो ये लास्ट में हम ओ एल ऑल यूज कर देंगे। ठीक है, तो यानी कि अब क्या हो गया, इथ के बाद ये एन जो है ये मेरा प्राइमरी सफिक्स हो गया, जो मुझे ये बताता है कि इसमें सिंगल बॉन्ड है, डबल बॉन्ड है या ट्रिपल बॉन्ड है। और ये जो ऑल है, ओ एल ऑल, ये मुझे क्या बताता है कि इस कंपाउंड में कौन सा फंक्शनल ग्रुप लगा हुआ है। ठीक, बात समझ में आई। तो यानी कि इन जनरल कोई भी नेमिंग हम करेंगे तो वो ऐसा दिखेगा, पहले रहेगा प्रीफिक्स, प्रीफिक्स के अंदर आ जाएगा जैसे कि किस पोजीशन में कौन सा सब्सटीट्यूएंट अटैच है, जैसे two methyl, two ethyl, four ethyl, ये प्रीफिक्स हो गया। फिर आएगा वर्ड रूट, यानी कि कितने carbon का चेन है, जैसे कि मिथ, इथ, प्रॉप, ब्यूट, वो हो गया। फिर आएगा प्राइमरी सफिक्स जैसे कि एन, इन, आइन, और फिर आएगा सेकेंडरी सफिक्स जैसे कि यहाँ पे ऑल। बात समझ में आ गई? ओके। अब यहाँ पे एक सवाल छोटा सा ये है कि एन में हमने ई को क्यों नहीं लिखा था? हमेशा याद रखना बच्चों कि ए एन ई, ई क्या है, वावेल है, और ओ एल ऑल का ओ भी वावेल है, तो हम इन दोनों वावेल को साथ में नहीं लिखते हैं, that is also a छोटा सा रूल। ठीक है, तो इसीलिए हमने इस यहाँ पे लास्ट का ई को गायब कर दिया और वहां पे ऑल लिख दिया, तो इसका नाम हो गया इथेनॉल। ठीक, अब इतनी जानकारी के बाद हम आके कहाँ फंसते हैं, हम फंसते हैं यहाँ पे सेकेंडरी सफिक्स में आके बहुत ही बुरी तरह आप फंस जाते हो, क्योंकि आपको ये नहीं समझ में आता है कि कौन से ग्रुप के होने पे कौन सा सफिक्स लगाना है। एज इन यहाँ पे तो मैम ने एग्जाम्पल अल्कोहल का लिया और खुद ही बोल दिया कि भाई ऑल लगाएंगे, बट अगर अल्कोहल ना रहा, अगर वहां पे कार्बोक्सिलिक एसिड रहा या फिर एल्डिहाइड रहा, कीटोन रहा, कुछ भी और रहा, तो वहां पर हम कौन सा वर्ड लगाएंगे या फिर कौन सा कीवर्ड लगाएंगे या फिर कौन सा सफिक्स लगाएंगे, है ना। तो चलो इसे फटाफट से एक बार देख लेते हैं, लेकिन डिस्क्लेमर पहले दे देती हूँ, जैसा मैंने पहले बताया था कि आपके इस लेवल पे बहुत कॉम्प्लेक्स स्ट्रक्चर्स नहीं आएंगे, but it is always good to know the rules and it is always good to do some practice of structures and their naming. ठीक है, चलो आगे बढ़ते हैं। तो बच्चों आईयूपीएसी नॉमेनक्लेचर के हिसाब से अगर आप बात कर रहे हो लेट से हैलो एल्केन की, हैलो एल्केन नाम ही इसलिए क्योंकि उसमें हैलोजन जुड़ा हुआ है। हैलोजन बोले तो क्लोरीन, ब्रोमीन, आयोडीन, इस तरह की चीज़ें जुड़ी हुई है। तो वहाँ पे हम एक प्रीफिक्स लगा देते हैं, जैसे कि क्लोरो, ब्रोमो, आयोडो, इस तरह के प्रीफिक्सेस हम लगाते हैं। अगर हम बात करते हैं अल्कोहल की तो वहाँ पर हमारा सफिक्स होता है ओ एल, ऑल। अगर बात करते हैं एल्डिहाइड की तो वहाँ पे सफिक्स होता है ए एल, अल। अब देखो अल्कोहल से ये ऑल हमने लास्ट से ले लिया, तो एल्डिहाइड का अल हमने इसके शुरुआत से ले लिया, एल्डिहाइड तो वहीं से एल हमने उठा लिया, दैट इज द सफिक्स। ठीक है, कीटोन की अगर हम बात करें तो वहां पर सफिक्स होता है ओ एन ई, उसको भी हमने कीटोन के पीछे से उठा लिया है, कीटोन ओन को वहीं से उठा लिया है, वो हम कीटोन के सफिक्स की तरह यूज करते हैं। कार्बोक्सिलिक एसिड की अगर बात करें तो वहां पे हम यूज करते हैं ओइक एसिड, मतलब जैसे मान लो अगर दो carbon का कार्बोक्सिलिक एसिड है तो वो हो जाएगा इथेनॉइक एसिड, अगर पांच carbon वाला है तो हो जाएगा पेंटेनॉइक एसिड। ठीक है, अब बात करते हैं लेट से Alkenes की, वो तो हमें पता ही है एल्कीन के केस में ई एन ई, जहां डबल बॉन्ड दिखते हैं, जहां ट्रिपल बॉन्ड दिखता है वहां पे वाई एन ई आइन। ठीक है, ये ई नाइन वाले तो हमें पता ही थे। तो यहाँ पे जो थोड़ी नई चीज़ें, जो नए फंक्शनल ग्रुप्स का हमने देखा वो है अल्कोहल का ऑल, एल्डिहाइड का अल, कीटोन का ऑन और कार्बोक्सिलिक एसिड का ओइक एसिड। एक दो छोटे छोटे सिंपल एग्जाम्पल्स देख लेते हैं। जैसे मान लो ये वाला स्ट्रक्चर अगर आपको नेम करना हो कैसे करोगे? सबसे पहले रूल्स आपके वही रहेंगे। सबसे पहला रूल, carbon का लॉन्गेस्ट चेन ढूंढो। तीन carbon का चेन है, वन टू थ्री, नंबरिंग किधर से करोगे ताकि ये जो आपका सब्सटीट्यूएंट जुड़ा हुआ है, यहाँ पे कौन सा सब्सटीट्यूएंट जुड़ा हुआ है, बी आर, ब्रोमीन, यानी कि ब्रोमो जुड़ा हुआ है। तो ब्रोमीन जिस carbon से जुड़ा हुआ है उसको लोएस्ट नंबर मिलना चाहिए, है ना। तो नंबरिंग हम इधर से कर देंगे वन टू थ्री। तो अब आप इसका, इसकी नेमिंग कैसे करोगे? सबसे पहले आएगा प्रीफिक्स, मतलब कौन सी सब्सटीट्यूएंट्स जुड़ी हुई है। ब्रोमो जुड़ा, जुड़ा हुआ है एक नंबर carbon पे, तो ये हो जाएगा वन ब्रोमो। ठीक है, उसके बाद जो मेरा चेन है कितने carbon का, तीन carbon का, यानी कि prop. Double bond triple bond कुछ दिख रहा है? नहीं दिख रहा है, यानी कि एन। तो ये हो गया वन ब्रोमोप्रोपेन। ठीक, आगे बढ़ते हैं। यहाँ पे देखो ये तीन carbon वाला चेन है जहां पे ट्रिपल बॉन्ड है, तो तीन carbon वाले चेन की नंबरिंग हम इधर से करेंगे ताकि पहले carbon पे ही ट्रिपल बॉन्ड आ जाए, है ना। तो इसका नेमिंग क्या हो जाएगा, अब यहाँ पे देखो सब्सटीट्यूएंट्स वगैरह कुछ नहीं दिख रहे हैं, तो ये काफी सिंपल और स्ट्रेट फॉरवर्ड है। तीन carbon के लिए यूज करेंगे हम प्रॉप, एक नंबर पोजीशन पे क्या है, ट्रिपल बॉन्ड, इसीलिए आइन, तो इसे आप प्रोपाइन भी कह सकते हो या फिर प्रॉप वन आइन भी कह सकते हो, ठीक है। अब तीसरा एग्जाम्पल देखो, carbon कितना है, एक दो तीन, बट मज़ेदार बात यह है कि यहाँ पे OH है, OH मतलब अल्कोहल का ग्रुप, OH अगर अकेला OH रहे तब तो वो अल्कोहल है, लेकिन अगर COOH रहे तब तो वो कार्बोक्सिलिक एसिड है, है कि नहीं, तब तो कार्बोक्सिलिक एसिड है। और यहाँ पे तो COOH है, तो यानी कि ये क्या है, कार्बोक्सिलिक एसिड है, सही बात है। कितने carbon का चेन है, तीन carbon का चेन, नंबरिंग इधर से करेंगे ताकि carboxylic acid lowest number of carbon के साथ जुड़ा रहे, ठीक है। तो तीन carbon वाले चेन के लिए हो जाएगा प्रॉप, ठीक है। इसमें सिंगल बॉन्ड है सारे, सिंगल बॉन्ड के लिए हो जाएगा एन। एन का ई भी लिखोगे कि नहीं लिखोगे, सोच के बताना। कार्बोक्सिलिक एसिड का सफिक्स होता है ओइक एसिड, मैंने क्या बोला था, प्रोपेन, एन का ई और ओइक एसिड का ओ, दोनों वावेल साथ में नहीं लिखेंगे, तो इसीलिए इस ई को नहीं लिखेंगे और सीधा लिख देंगे ओइक एसिड, तो इसका नाम हो जाएगा प्रोपेनोइक एसिड, ठीक है। अब समझ में आ रहा है किस तरीके से हम नेमिंग करते हैं, है ना। तो I would request कि जैसे जैसे आप इस वीडियो को देख रहे हो, ये जो रूल्स वाला पार्ट है ना, इसको चाहिए तो एक और बार रिकैप करो, या फिर इस रूल्स वाले पार्ट को जैसे जैसे आप अभी मेरे साथ पढ़ रहे हो तो साथ ही साथ अपनी किताब में से कुछ कुछ रैंडम स्ट्रक्चर्स उठा के उनकी नेमिंग करने की कोशिश करो, ठीक है। अगर आपसे हो पा रहा है अमेजिंग, अगर नहीं हो पा रहा है then please revisit these rules, क्योंकि बच्चों इसको लाइटली बिल्कुल नहीं लेना है। Nomenclature is like super duper important. Eleventh की Organic Chemistry की शुरुआत ही होगी नॉमेनक्लेचर से, और उसके बाद वहां पर तो हम बहुत कॉम्प्लेक्स नॉमेनक्लेचर भी करने वाले हैं। तो बच्चा पार्टी इसी के साथ हम आ पहुंचे हैं इस वीडियो के एंड तक, लेकिन याद रहे कि चैप्टर अभी खत्म नहीं हुआ है, एक और वीडियो आने वाला है बहुत ही जल्द on carbon and its compounds. But मैं उम्मीद करती हूँ कि यहाँ तक हमने जितना भी कवर किया उतना आपको समझ में आया होगा और आपके कॉन्सेप्ट्स हुए होंगे क्रिस्टल क्लियर। अगर ऐसा हुआ है तो कमेंट में जल्दी से लिख के बताओ कि कॉन्सेप्ट हुआ क्रिस्टल क्लियर। मैं जल्दी ही मिलती हूँ आपको एक और मज़ेदार और इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ। तब तक के लिए stay home, stay safe, take care, bye bye.